साथियों, आज की यह क्लास आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आपके एग्ज़ाम में इस वीडियो से ज़रूर क्वेश्चन आएंगे। कुछ क्वेश्चन सेम ऑप्शन के साथ में भी आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे। तो हमने इस वीडियो में उन वीडियोस को आपस में मर्ज कर दिया है जो कि आपके एग्ज़ाम के प्रॉस्पेक्टिव से इम्पॉर्टेंट हैं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपको कल बहुत ही ज़्यादा सहायता करने वाला है आपके एग्ज़ाम में। साथ ही एक बात और कि आपको जनवरी 2021 और मॉडल पेपर जो कि मैंने आपको सॉल्व कराया है, आप इनको देख के जाइएगा क्योंकि इन दोनों ही क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चन रिपीट होने की पूरी पॉसिबिलिटी है। तो आप जनवरी 2021 और मॉडल पेपर को सॉल्व करके जाइएगा। साथ ही आप लोग ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं free of cost, O level, triple C और करंट अफेयर और जी के जी एस का, ये भी आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए क्लास को शुरू करते हैं।
उनका पहला question, which one of the following protocol is light weight, कि आपको यहाँ पर प्रोटोकॉल दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से सबसे लाइट वेट प्रोटोकॉल कौन सा है। I P, H T T P, M Q T T, C O A P. तो बिल्कुल सही है, जो एम क्यू टी टी है ये एक लाइट वेट प्रोटोकॉल है। तो इसमें आप क्या टिक करेंगे, option number C M Q T T is the correct answer. आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है कि एम क्यू टी टी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एम क्यू टी टी का full form M Q telemetry protocol होता है। क्या होता है? M Q telemetry protocol. Basically जो एम क्यू टी टी है इसका ओल्ड जो फुल फॉर्म है and that is message queue telemetry protocol. तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एम क्यू टी टी से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो एम क्यू टी टी है, जो एम क्यू टी टी है वो किस लेयर पे काम करता है। तो आपको आंसर टिक करना है कि M Q T T application layer पे काम करता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन यहाँ पर बात आई है I P के बारे में। तो I P का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है और करंटली इसके दो वर्जन हैं, I P V four जो कि थर्टी टू बिट लंबा होता है, वहीं I P V six एक सौ अट्ठाईस बिट लंबा होता है। आपसे पूछ सकता है कि IoT के पर्पज़ से I P का कौन सा वर्जन सही है, तो आपको टिक करना है I P V six I O T के लिए बेस्ट है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से एम क्यू टी टी और सी ओ ए पी ये दोनों प्रो-, प्रोटोकॉल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इनके बारे में पढ़ लीजिएगा क्योंकि आपके एग्ज़ाम में इन दोनों से ही क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर आएगा, तो आप इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। तो इसमें क्या जाएगा, option number C M Q T T is the correct answer. Next, which of the following language is preferred for I O T analytics.
IoT एनालिटिक्स के लिए कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बेस्ट है? पाइथन, एस, आर या फिर ऑल ऑफ द मेंशन्ड। तो बिल्कुल सही है, अगर आप लोग IoT एनालिटिक्स करना चाहते हैं तो उसके लिए पाइथन बेस्ट है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A Python is the correct answer. अब क्वेश्चन ये आता है कि जो पाइथन है इसे किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो आपका आंसर आएगा Guido van Rossum. Rusvpn is a assembler, language, compiler या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो बिल्कुल सही है, जो रस वीपीएन है ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। कौन है? ऑपरेटिंग सिस्टम। और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। इसके अलावा डिवाइस ड्राइवर और ट्रांसलेटर भी सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल होते हैं। अब बात ये आती है कि जो ये रस वीपीएन, अ, ऑपरेटिंग सिस्टम है इसे कौन प्रोवाइड करता है? तो आपका आंसर आएगा रसबेरी पाई के द्वारा इसे प्रोवाइड किया जाता है। यानी कि बेसिकली हम लोग इस ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ रसबेरी पाई के साथ में करते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number D operating system is the correct answer. Next, how many types of Arduinos do we have? Present time में आर्डिनो कितने प्रकार के मौजूद हैं? पाँच, छः, आठ या फिर इसको कर लीजिए सात। तो जी बिल्कुल, जो आर्डिनो है प्रेजेंट टाइम में आठ प्रकार के आर्डिनो बोर्ड अवेलेबल हैं, जिनमें से चार आर्डिनो बोर्ड हैं और चार आर्डिनो सील्ड हैं। अब बात ये आती है कि जो चार प्रकार के आर्डिनो बोर्ड हैं उनके नाम क्या-क्या हैं। तो ध्यान दीजिए, पहला है आपका आर्डिनो यूनो, दूसरा है आर्डिनो नैनो, तीसरा है आर्डिनो माइक्रो और चौथा, चौथा है आर्डिनो डियो। तो आपके सिलेबस में आर्डिनो यूनो है तो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। अब बात यहाँ पर आई है आर्डिनो यूनो के बारे में, तो आपसे पूछ सकता है कि जो आर्डिनो है ये क्या है, हार्डवेयर या फिर सॉफ्टवेयर। तो आपको आंसर टिक करना है कि हाँ, जो आर्डिनो है ये एक प्रकार का हार्डवेयर है और जो आर्डिनो यूनो है ये eighty mega three two eight P micro controller का यूज़ करता है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। Next and that is true false, is M Q T T is a standard? क्या एम क्यू टी टी एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है? तो जी बिल्कुल, जो एम क्यू टी टी है ये एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। आपसे पूछ सकता है कि जो एम क्यू टी टी है ये किस प्रकार का ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है, तो आपको आंसर टिक करना है कि ये एक मैसेज ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है। तो इसमें क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका true. Next, the number of element in the open IoT architecture.
ओपन IoT आर्किटेक्चर में कितने एलिमेंट्स मौजूद हैं? Six element, eight elements, seven elements या फिर थ्री एलिमेंट। तो बिल्कुल सही है, जो ओपन IoT आर्किटेक्चर है इसमें आपके मेन सेवन एलिमेंट होते हैं और आपको बताना है कि वो जो सेवन एलिमेंट हैं वो कौन-कौन से हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number C, seven element is the correct answer. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब, सब, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस आप मिस ना कर सकें। Next, does IoT gateway provide security for the network? क्या जो, अ, IoT गेटवे है वो नेटवर्क के लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है? तो जी बिल्कुल, जो IoT गेटवे है ये आपका IoT नेटवर्क पे जो जो डेटा ट्रांसमिट हो रहा है उस पे एडिशनल सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। तो ये क्या हो जाएगा? ये भी ट्रू हो जाएगा। Next, what is the full form of H D L C? आपको एच डी एल सी का फुल फॉर्म बताना है। तो जी बिल्कुल, जो एच डी एल सी है इसका फुल फॉर्म होता है high level data link control. क्या होता है? High level data link control. तो इसमें क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। आपसे पूछ सकता है कि जो एच डी एल सी है ये किस लेयर पे काम करता है, तो आपका आंसर आएगा कि ये एक डेटा लिंक लेयर प्रोटोकॉल है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C. Next, which of the following language does G S N work on? इनमें से किस लैंग्वेज पे जी एस एन वर्क करता है? अब बात यहाँ पर आई है जी एस एन के बारे में, तो जी एस एन का full form global sensor network होता है। क्या होता है? ग्लोबल सेंसर नेटवर्क होता है। बेसिकली इसमें जो लैंग्वेज यूज़ होती है एंड दैट इज़ जावा। इसके अलावा आप लोग सी या फिर सी प्लस प्लस को भी यूज़ कर सकते हैं, बट जावा बेस्ट रहेगी जी एस एन के लिए। तो इसमें क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर बी जावा। अब बात यह आती है कि जो जावा लैंग्वेज है इसे किसने डेवलप किया है, तो आपका आंसर आएगा जेम्स गोसलिंग ने जावा को डेवलप किया था और ये एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है पाइथन की तरीके। Next, tenth, which of the following topology is used to Zigbee smart energy? वो कौन सी टोपोलॉजी है जो कि जिगबी स्मार्ट एनर्जी में यूज होती है? Bus topology, ring topology, star topology या फिर एनी टोपोलॉजी। तो बिल्कुल सही है, जो स्टार टोपोलॉजी है ये आपका जिगबी स्मार्ट एनर्जी में यूज़ होता है। अब बात यह आती है कि जो स्टार टोपोलॉजी है वो किस टाइप की होती है। तो जो स्टार टोपोलॉजी है ये कुछ इस टाइप की होती है। इसमें क्या होता है, इसमें एक सेंट्रल डिवाइस होता है और इसी डिवाइस जो ये आपका हब है या फिर स्विच है, इसी की हेल्प से जो भी आपकी डिवाइसेस हैं वो कनेक्ट होती हैं। तो मान लीजिए एक डिवाइस ये कनेक्ट है, एक डिवाइस ये कनेक्ट है और एक डिवाइस ये कनेक्ट है। तो जो आपके सामने आर्किटेक्चर दिख रहा है इसको हम बोलेंगे स्टार टोपोलॉजी। जबकि मान लीजिए आपके पास कुछ डिवाइसेस हैं जिसे आपने कुछ इस टाइप से जोड़ रखा है। फॉर एग्जांपल ये डिवाइस वन है एंड इसके बाद ये डिवाइस टू है एंड ये डिवाइस थ्री है और ये डिवाइस फोर है। आपने क्या किया, इनकी कनेक्टिविटी कुछ इस टाइप से कर दी, इसको इससे, इसको इससे, फिर इससे एंड इससे। तो जो ये आपको आर्किटेक्चर दिख रहा है इसको हम लोग बोलेंगे क्या, रिंग टोपोलॉजी। जबकि बस टोपोलॉजी में क्या होता है, एक मेन वायर होगा और इसी मेन वायर से जो भी आपके पास डिवाइसेस हैं उनको आप कनेक्ट करेंगे, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, बस टोपोलॉजी। तो इसमें क्या जाएगा, option number C star topology is the correct answer. Next, which of the following layer provide end to end communication in IoT. IoT में जो डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन होता है एंड टू एंड, वो कौन सी लेयर प्रोवाइड करती है? Logical layer, data link layer, transport layer या फिर सेशन लेयर। तो बिल्कुल सही है, जो आपकी होती है ट्रांसपोर्ट लेयर, ये एक end to end communication provide करती है। तो इसमें क्या आ जाएगा, option number C is the correct answer. आपको यहाँ पर एक टर्म दिख रहा होगा and that is session layer. तो आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि जो सेशन लेयर है इसका दूसरा नाम क्या है, तो आपका आंसर आएगा कि सेशन लेयर को हम लोग पोर्ट लेयर भी कहते हैं। Next and that is question number twelve, which devices measures gases are liquid. वो कौन सी डिवाइसेस हैं जिसकी हेल्प से हम लोग गैस या फिर लिक्विड को मापते हैं, यानी कि जो उसका प्रेशर है उसको मापते हैं। तो इसमें आपका आ जाएगा प्रेशर सेंसर। इसमें क्या आ जाएगा, प्रेशर सेंसर। आपसे पूछ सकता है कि जो प्रेशर सेंसर है इसका ऑपरेटिंग वोल्टेज क्या होता है, तो आपका आंसर आएगा जो प्रेशर सेंसर है इसका ऑपरेटिंग सिस्टम ऑपरेटिंग वोल्टेज तीन वोल्ट होता है, यानी कितना, थ्री वी, कितना, थ्री वी, यानी कि तीन वोल्ट। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next, I A N A stands for, आपको बताना है कि जो आई ए एन ए है इसका फुल फॉर्म क्या होता है और ये एक इम्पॉर्टेंट फुल फॉर्म है। तो ध्यान दीजिए, जो ये आई ए एन ए है जो कि एक संस्था है, ये क्या करती है, ये ग्लोबली रूप से आई पी एड्रेस को कंट्रोल करती है। तो इसमें क्या आ जाएगा, इंटरनेट असाइंड नंबर्स अथॉरिटी। तो इसमें क्या आ जाएगा, option number D, I A N A का full form internet assigned numbers authority होता है। Next fourteen, what is the sensor protocol used in G S N. अभी आपने पढ़ा था कि जो जी एस एन है उसके लिए बेस्ट लैंग्वेज कौन सी है, तो आंसर था जावा। बट हम लोग जावा के अलावा सी या फिर सी प्लस प्लस का भी यूज़ कर सकते हैं। बट यहाँ से आप, यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जो जी एस एन है उसमें कौन सा प्रोटोकॉल या फिर सेंसर यूज़ होता है। तो ध्यान दीजिए, जो जीएसएन है जिसका full form global sensor network होता है, इसमें प्रोटोकॉल है and that is C O A P protocol. कौन सा? सी ओ ए पी प्रोटोकॉल, जिसका फुल फॉर्म होता है कंस्ट्रेंड एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। और ये प्रोटोकॉल आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इन दोनों ही प्रोटोकॉल के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में इन दोनों में से ही क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B C O A P protocol. Next and that is 15, D H T eleven is sensor. तो जो डी एच टी इलेवन जो कि सेंसर का नाम है, ये कौन सा सेंसर है? Proximity sensor, humidity sensor, touch sensor या फिर प्रेशर सेंसर। तो ध्यान दीजिए, जो ये आपका डी एच टी इलेवन है ये एक टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी सेंसर है। चूँकि आपके ऑप्शन में दिया गया है ह्यूमिडिटी, तो इसमें आप टिक करेंगे option number B is the correct answer. Basically ये आपका एक टेम्परेचर सेंसर भी होता है। Next, which of the following IoT network has a very short range. तो उसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट रेंज वायरलेस नेटवर्क। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number D is the correct answer. Next, आपको बताना है कि जो वाईफाई है और ब्लूटूथ है, इनमें से किसकी रेंज ज़्यादा होती है। Next, what is the default boot loader of the Arduino Uno. Arduino Uno में बाय डिफ़ॉल्ट बूट लोडर जो काम करता है उसका नाम क्या है? Opti boot boot loader, air boot, bare box या फिर जी ए जी। तो ध्यान दीजिए, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A Opti boot boot loader. तो इसमें क्या जाएगा? Option number A. Next and that is 18, is C O A P a I E T F standard. क्या सी ओ ए पी एक आई ई टी एफ स्टैंडर्ड है? तो बिल्कुल सही है, जो सी ओ ए पी है ये एक आई ई टी एफ स्टैंडर्ड है। और आप लोगों को इन दोनों के ही फुल फॉर्म मालूम होने चाहिए। मैं चाहता हूं कि मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दूं जिसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ जो IoT के इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म हैं उनको डिस्कस करेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में फुल फॉर्म से भी क्वेश्चन आते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? ये ट्रू हो जाएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो सी ओ ए पी है इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो सी ओ ए पी का full form constrained application protocol होता है, जबकि आई ई टी एफ का full form internet engineering task force होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next, a program written with the I D E for Arduino is called. जो भी आप लोग आर्डिनो के लिए प्रोग्राम लिखते हैं उस प्रोग्राम को हम लोग क्या बोलते हैं? I D E source, sketch, cryptography या फिर सोर्स कोड। तो ध्यान दीजिए, जो भी आप लोग प्रोग्राम टाइप करते हैं उस प्रोग्राम को हम लोग बोलते हैं स्केच। और आपको बताना है कि जो आई डी ई है इसका फुल फॉर्म क्या होता है। इसका फुल फॉर्म मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में बताया था। मुझे आशा है कि आपने वीडियो को लाइक किया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हमें भी अच्छा लगे और मैं आप लोगों के लिए और बेहतर से बेहतर वीडियोस लेके आऊँ ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छे ग्रेड से क्रैक हो जाए। तो मुझे आशा है कि आपने वीडियो को लाइक ज़रूर किया होगा। Next, barometer is which type of sensor. जो बैरोमीटर है ये किस प्रकार का सेंसर है? Pressure sensor, touch sensor, temperature sensor या फिर ह्यूमिडिटी सेंसर। तो बिल्कुल सही है, जो बैरोमीटर होता है ये एक प्रेशर सेंसर है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A, pressure sensor. Next, what is another name of the tactile sensor. Tactile sensor का अदर नेम क्या है? बेसिकली टेक्टाइल सेंसर की हेल्प से जो भी आपका फिजिकल, अ, इंटरेक्शन होता है उसको मेज़र किया जाता है। तो इसमें इसको हम लोग, अ, टच सेंसर भी कहते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number D, touch sensor is the correct answer. यानी कि टच सेंसर और टेक्टाइल सेंसर ये एक दूसरे के नाम है। नेक्स्ट, यानी कि टेक्टाइल सेंसर को ही हम लोग टच सेंसर बोलते हैं। Next 22, which layer is called a port layer in OSI model. आपको बताना है कि जो ओएसआई मॉडल है उसमें किस लेयर को हम लोग पोर्ट लेयर भी कहते हैं। और मैंने आप लोगों को ये बात अभी स्टार्टिंग में ही बताई थी कि जो सेशन लेयर है इसको हम लोग पोर्ट लेयर भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? पोर्ट लेयर कहते हैं। अब बात यहाँ पर आई है ओएसआई की, तो ओएसआई का full form open system interconnection होता है और एक होता है टीसीपी/आईपी। तो टीसीपी/आईपी का full form transmission control protocol, internet protocol होता है। बेसिकली जो टीसीपी/आईपी मॉडल है उसमें 4 लेयर होती हैं, जबकि ओएसआई मॉडल में 7 लेयर होती हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next, does home pod allow voice controlling. क्या होम पॉड वॉइस कंट्रोलिंग की सुविधा देता है? तो बिल्कुल सही है, जो होम पॉड है जो कि एक मिनी स्पीकर है, इसकी हेल्प से आप वॉइस को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? ये एक ट्रू क्वेश्चन है। Next, the oldest form of communication is. Communication की ओल्डेस्ट फॉर्म, पुरानी, पुराना रूप क्या है? राइटिंग, स्पीच, रीडिंग या फिर सिंबॉलिक। तो बिल्कुल सही है, जो कम्युनिकेशन है इसका ओल्ड फॉर्म, पुराना प्रारूप होता है स्पीच। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B, speech is the correct answer. Next and इस सेशन का last question, how many digital pins are there on the Uno board. Uno board में कितनी डिजिटल पिन होती हैं? तो आपका आंसर आएगा कि जो यूनो बोर्ड है इसमें टोटल 14 डिजिटल पिन्स होती हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A. अब बात यहाँ पर आई है आर्डिनो यूनो बोर्ड की, तो इसके बारे में आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन मालूम होनी चाहिए। सबसे पहली कि जो आर्डिनो है ये IoT का एप्लीकेशन नहीं है। आपसे पूछ सकता है ट्रू फॉल्स में कि क्या आर्डिनो IoT का एप्लीकेशन है, तो आपको टिक करना है नहीं, ये एक IoT का एप्लीकेशन नहीं है। आपसे पूछ सकता है कि जो आर्डिनो आर्डिनो है, इसका सबसे फेमस वर्जन कौन सा है? तो आपको टिक करना है आर्डिनो यूनो। और आर्डिनो यूनो को 2005 में मैसिमो बेंजी के द्वारा डेवलप किया गया था। तो ये भी
कर देना है। देन सबसे पहला क्वेश्चन इस सेशन का, कौन सा प्रोटोकॉल फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन प्रदान करता है? H T T P, M Q T T, web socket या फिर एच टी टी पी एस। ध्यान दीजिएगा, जो वेब सॉकेट है ये फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है। बेसिकली वेब सॉकेट से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन बनता है कि जो वेब सॉकेट है ये किस पर आधारित है, किस पर बेस्ड है, टीसीपी पे या फिर यूडीपी पे। तो ध्यान दीजिएगा, जो वेब सॉकेट है ये टीसीपी पर आधारित है। अगला पॉइंट, जो टीसीपी है और यूडीपी है ये दोनों ही प्रोटोकॉल ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल होते हैं। अगला पॉइंट, जो टीसीपी है ये कनेक्शन ओरिएंटेड है, वहीं जो यूडीपी है ये कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है। अगला पॉइंट आपसे पूछता है कि जो एचटीटीपी है ये टीसीपी का कौन सा पोर्ट यूज़ करता है। तो आपको ध्यान रखना है कि एचटीटीपी टीसीपी का पोर्ट नंबर 80 यूज़ करता है। तो पहले में आ जाएगा option number C. Next, MQTT एक ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल है। जी नहीं, जो एमक्यूटीटी है जिसका full form message queuing telemetry transport protocol होता है, ये एक एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है, ना कि ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल है। ये हो जाएगा फॉल्स। बेसिकली आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो एमक्यूटीटी है क्या वो एचटीटीपी से बेटर है या फिर नहीं। तो ध्यान दीजिएगा, जो एमक्यूटीटी है ये एचटीटीपी की तुलना में डेटा सेंडिंग और रिसीविंग करने के लिए बेटर प्रोटोकॉल है। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि यहाँ पर लिखा गया था ट्रांसपोर्ट लेयर, जबकि ये एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट, आरएफआईडी जिसका full form radio frequency identification होता है, ये एक वायर्ड कम्युनिकेशन सिस्टम है। तो जी नहीं, जो आरएफआईडी है ये एक वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम है, ना कि वायर्ड कम्युनिकेशन सिस्टम है। इसको आप कर देंगे फॉल्स। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल है? तो जो आईपी है जिसका फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, ये एक नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल है। बेसिकली आपके एग्जाम में नेटवर्क लेयर से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि नेटवर्क लेयर में डेटा किस फॉर्म में होता है, किस फॉर्मेट में होता है। ध्यान दीजिएगा, नेटवर्क लेयर में जो डेटा होता है वो पैकेट की फॉर्म में होता है। की फॉर्म में होता है, पैकेट की फॉर्म में होता है।
अगला पॉइंट, जो टेलनेट और एफटीपी हैं, ये दोनों प्रोटोकॉल एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट एक और जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि जो आईपी है इसके दो पॉपुलर वर्जन हैं, एक है IPv4 और एक है IPv6। जो IPv4 है ये होता है 32 बिट लंबा, वहीं जो IPv6 है वो होता है 128 बिट लंबा। अगला पॉइंट, जो आईपी एड्रेस है इसी को हम लोग लॉजिकल एड्रेस भी कहते हैं। वहीं एक होता है मैक एड्रेस। क्या होता है? MAC address. तो जो मैक एड्रेस है इसे हम लोग फिजिकल एड्रेस या फिर हार्डवेयर एड्रेस कहते हैं और ये 48 बिट लंबा होता है। तो आपको इन सारे पॉइंट को कॉपी में एक जगह पे नोट कर लेना है। अगला है VNC का फुल फॉर्म क्या होता है? VNC का full form virtual network computing होता है। बेसिकली जो VNC है ना, ये एक ग्राफिकल डेस्कटॉप शेयरिंग सिस्टम है जिसमें हम कंप्यूटर को रिमोटली कंट्रोल करते हैं और इसके लिए जो VNC है ये रिमोट फ्रेम बफर प्रोटोकॉल का यूज़ करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, OSI मॉडल की कौन सी लेयर डेटा को कंप्रेस करती है? जो प्रेजेंटेशन लेयर है, ठीक है, जो प्रेजेंटेशन लेयर है ये डेटा को कंप्रेस करती है, डेटा को इनक्रिप्ट करना भी इसी की जिम्मेदारी होती है। बेसिकली आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए कि जो OSI मॉडल है इसका full form open system interconnection होता है। इसे ही हम लोग ISO OSI मॉडल भी कहते हैं और इसमें सात लेयर होती हैं। कितनी लेयर होती हैं? इसमें सात लेयर होती हैं। वहीं एक आपने सुना होगा TCP/IP मॉडल के बारे में। जो TCP/IP मॉडल है इसमें चार लेयर होती हैं, ठीक है, और इसका full form transmission control protocol internet protocol होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बेसिकली डेटा लिंक लेयर से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि डेटा लिंक लेयर में जो डेटा होता है वो किस फॉर्म में होता है, तो आपका आंसर आएगा कि वो फ्रेम्स की फॉर्म में होता है। ठीक है, चलिए अगला, SISO का पूरा नाम क्या है? आपको SISO का फुल फॉर्म बताना है। SISO का full form single input single output होता है। नेक्स्ट, कौन सा प्रोटोकॉल लाइट वेट है? HTTP, MQTT, SPI या फिर FTP? तो ध्यान दीजिएगा, जो एच टी टी, सॉरी, जो MQTT है, जो MQTT है ये इन सभी प्रोटोकॉल में सबसे लाइट वेट है। तो इसमें आप टिक करेंगे option number B M Q T T. आपको बताना है कि जो एम क्यू टी टी है वो किस लेयर पर काम करता है, किस लेयर का प्रोटोकॉल है, एप्लीकेशन लेयर का या फिर ट्रांसपोर्ट लेयर का या फिर कोई अदर लेयर जो आपको पता हो। तो आपको इसका आंसर कमेंट करना है। मैंने आप लोगों को इस ये वाला पॉइंट स्टार्टिंग में ही बताया था। बेसिकली आप लोगों को एस पी आई और एफ टी पी इन दोनों का फुल फॉर्म भी कमेंट करना है। देखते हैं कि कौन-कौन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या डेटा को सेंड व रिसीव करने के लिए M Q T T protocol H T T P से बेहतर है? तो जी बिल्कुल, मैंने आप लोगों को ये पॉइंट स्टार्टिंग में ही बताया था। M Q T T H T T P से काफ़ी बेहतर है डेटा को ट्रांसमिट और रिसीव करने के संदर्भ में। इसमें आप टिक करेंगे true. Next, fibre optic cable media है। जो फाइबर ऑप्टिक केबल है, जो फाइबर ऑप्टिक केबल है या फिर कोएक्सियल केबल है या फिर ट्विस्टेड पेयर केबल है, ये तीनों ही गाइडेड मीडिया होते हैं या हम बोल सकते हैं बाउंडेड मीडिया होते हैं। वहीं जो वाईफाई है, माइक्रोवेव है, सैटेलाइट है, ये क्या है? ये सभी के सभी अनगाइडेड या हम बोल सकते हैं वायरलेस या हम बोल सकते हैं अनबाउंडेड मीडिया या मीडियम है। इसमें आप टिक करेंगे option number A, guided is the correct answer. Basically आपसे पूछता है कि सबसे फास्टेस्ट डेटा को ट्रांसमिट करने का क्या माध्यम है, आपका आंसर आएगा fibre optic cable. Then next question number eleven, R I S C का पूरा नाम क्या है? तो आर आई एस सी का full form reduce instruction set computer होता है। और जो एक क्वेश्चन है ये आप लोगों के थर्ड चैप्टर एक्चुए सेंसर, एक्चुएटर और माइक्रो कंट्रोलर इस चैप्टर से आया है। बेसिकली जो आर आई एस सी है इसका एक बड़ा भाई है and that is C I S C. तो जो सी I S C है इसका full form complex instruction set computer होता है। तो आपको इन दोनों के ही फुल फॉर्म पता होने चाहिए। मैं आप टिक करेंगे option number D. Next, overlay से बना हुआ कौन सा टच स्क्रीन ग्लास है? तो A P R, capacitive, capacitive touch screen या फिर रेजिस्टिव टच स्क्रीन। तो जो टच स्क्रीन ग्लास है जो कि ओवरले से बना हुआ है वो है रेजिस्टिव टच स्क्रीन। तो इसमें आप टिक करेंगे option number D. Next, actuator में शामिल नहीं है, वो कौन सा टर्म है जो कि एक्चुएटर के अंतर्गत नहीं आता है? तो गियर, मोटर, पिस्टन ये तीनों ही एक्चुएटर के एग्जाम्पल हैं, बट जो कंट्रोलर है ये एक्चुएटर में नहीं आता है। बेसिकली एक्चुएटर और सेंसर ये दोनों ट्रांस ट्रांसड्यूसर भी कहलाते हैं।
अब ये ट्रांसड्यूसर क्या होता है? तो एक ऐसी डिवाइस जो एनर्जी की एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करे उसको बोलते हैं ट्रांसड्यूसर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है और सेंसर एक्चुएटर ट्रांसड्यूसर के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट, एवीआर का पूरा नाम क्या है? एवीआर का फुल फॉर्म एल्फ इजिल बोगेन बेगार्ड वॉलन रिस्क होता है। तो इसमें आप टिक करेंगे ऑप्शन नंबर ए। हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म नहीं है। नेक्स्ट, क्या सेंसर आउटपुट डिवाइस है? तो जी नहीं, जो सेंसर है ये एक इनपुट डिवाइस है, तो इसमें आप टिक करेंगे नो। नेक्स्ट, पीआईसी का पूरा नाम क्या है? तो पीआईसी का full form programmable integrated circuit होता है। इसमें आप टिक करेंगे, सॉरी सॉरी हाँ सही है, बिल्कुल सही है, प्रोग्रामिंग इंटीग्रेटेड नहीं, प्रोग्रामेबल इंटरफेस कंट्रोलर होता है। तो इसमें आप टिक करेंगे ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर इंटरफेस होता है, इंटीग्रेटेड नहीं होता है। नेक्स्ट, आर्डिनो में मॉडुलस की गणना के लिए किस सिंबल का यूज़ किया जाता है? हैश, परसेंटेज, नॉट इक्वल या फिर डॉलर। तो जब भी आप लोगों को रिमाइंडर फाइंड आउट करना होता है उस केस में आप यूज़ करते हैं परसेंट सिंबल। क्या? Percent symbol. फॉर एग्जांपल आपके पास कोई नंबर है लाइक सिक्सटीन, सिक्सटीन में अगर आप थ्री से डिवाइड करेंगे और आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि अगर मैं सिक्सटीन में थ्री से डिवाइड करूँगा तो मुझे रिमाइंडर क्या मिलेगा, शेषफल क्या आएगा। तो शेषफल जिसको बोलते हैं रिमाइंडर, उसको फाइंड आउट करने के लिए हम लोग मॉडुलस ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमने लिखा सिक्सटीन मॉडुलस थ्री, तो इसमें क्या होगा, सिक्सटीन में थ्री से डिवाइड किया जाएगा, देन इसके बाद जो शेषफल आएगा वो आंसर हो जाएगा। इस केस में थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या आएगा वन, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा वन। तो इसको हम बोलते हैं क्या, मॉडुलस ऑपरेटर, जिसको हम लोग आम भाषा में बोलते हैं परसेंटेज सिंबल, ठीक है। मैं आप टिक करेंगे option number B. Next, Arduino Uno में सिक्स एनालॉग इनपुट पिन है जिन्हें लेबल किया गया है। जो आर्डिनो ऊनो बोर्ड है उसमें छः एनालॉग इनपुट पिन होती हैं, ठीक है। तो उनको हम लोग किस लेवल से पहचानते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं? जो ए जीरो से लेकर ए फाइव तक की पिन्स होती हैं उनको बोलते हैं एनालॉग पिन, यानी कि A zero, A one, A two, A three, A four और ए फाइव, ये सारी पिन एनालॉग पिन होती हैं। नेक्स्ट, क्या इस, तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट नाइनटीन, क्या एक आर्डिनो प्रोग्राम को C, C plus plus programming language के बजाय जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिख सकते हैं? तो ये बिल्कुल सही है, ये आपकी श्रद्धा है, आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिख सकते हैं, चाहे वो सी हो, सी प्लस प्लस हो, पाइथन हो या फिर जावा हो। इसको आप करेंगे यस।
Next, AT mega three two eight P में पी का क्या अर्थ है? तो जो पी है का फुल फॉर्म पिको पावर होता है। बेसिकली जो AT mega three two eight P micro controller है, इसमें बत्तीस के बी की मेमोरी मिलती है और ये एट बिट चिप होती है। ये ट्वेंटी एम सी क्यूज़ हो चुके हैं इस सेट के। देन हम क्या करेंगे, सबमिट टेस्ट इस पर क्लिक कर देंगे, देन ओके कर दीजिए। देन जो इसका रिजल्ट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा नेट का इशू है। यहाँ पर बोल रहा है आपने टोटल 20 क्वेश्चन, इस सेट में 20 क्वेश्चन थे, आपने 20 के 20 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं और आपके बीसों क्वेश्चन बिल्कुल सही हैं और आपने इतना टाइम लिया है, आप पास हो गए हैं। अगर आपको देखना है आपने कौन-कौन से सही आंसर दिए हैं तो आपको करेक्ट आंसर यहाँ पे क्लिक करना है, तो जो भी आपने करेक्ट आंसर दिए होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। वहीं अगर आपको चेक करना है कि आपने कौन-कौन से आंसर गलत किए थे तो आप रॉन्ग आंसर पे क्लिक कर देंगे तो आपको दिखाई देगा कि आपने कौन सा क्वेश्चन गलत किया है और उसका सही आंसर क्या है। क्योंकि हमने एक भी गलत आंसर नहीं टिक किया है तो यहाँ पर रॉन्ग आंसर में वैल्यू जीरो है। देन इसके बाद अगर आप लोगों को सारे क्वेश्चंस के आंसर देखने हैं तो आपको व्यू ऑल आंसर यहाँ पे क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर लाइन बाय लाइन सारे क्वेश्चन आंसर के साथ में दिख जाएंगे। तो हमने 20 क्वेश्चन को फिनिश कर लिया है। अब हम क्या करते हैं, एक दूसरे सेट को ओपन करते हैं। तो इसको करते हैं थोड़ा सा एक स्टेप बैक। साथियों, अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बाकी आपकी श्रद्धा है। तो हम यहाँ पर जो अगला सेट ले लेते हैं, इसमें हमने जैन 21 का पेपर सॉल्व किया है, देन ये 2022 का पेपर है। हाँ, तो हम लोग क्या कर लेते हैं, जो आर्डिनो से संबंधित एमसीक्यूज़ हैं उसका टेस्ट लेते हैं। हम यहाँ पर स्टार्ट टेस्ट यहाँ पे क्लिक करते हैं, देन यहाँ पर जो आर्डिनो से संबंधित उसका सेट है वो ओपन हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ओके, नाम फिल कर देते हैं अपना सत्यम और कर देते हैं स्टार्ट टेस्ट। ठीक है, पहला क्वेश्चन, IoT एनालिटिक्स के लिए निम्नलिखित में से कौन सी लैंग्वेज पसंद की जाती है, प्रिफर की जाती है? और ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। जो पाइथन लैंग्वेज है इसको प्रिफर किया जाता है जब भी आप IoT एनालिटिक्स करना चाहते हैं तो में आ जाएगा option number A Python. Basically जो पाइथन है इसे 1989 में गीडो वैन रॉसम जी के द्वारा डेवलप किया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। हमारे पास कितने प्रकार के आर्डिनो हैं?
पाँच, आठ, छः या फिर सात। ध्यान दीजिएगा, आजकल आर्डिनो तो कई टाइप के हैं, बट जो मेन रखा गया है वो है आठ। में से चार आर्डिनो बोर्ड हैं और चार आर्डिनो सील्ड हैं। बेसिकली सील्ड को ही हम लोग एड ऑन भी कहते हैं, तो इसमें आ जाएगा option number B, eight is the correct answer. Next, Uno board में कितने डिजिटल पिन होते हैं? तो आपको पता ही है कि जो आर्डिनो ऊनो बोर्ड है उसमें छः एनालॉग पिन होती हैं और चौदह डिजिटल पिन होती हैं, और चौदह डिजिटल पिन में से ही जो छः पिन होती हैं वो पी डब्ल्यू एम यानी कि पल्स विद मॉड्यूलेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C. Next, build USB में माइक्रो कंट्रोलर का उपयोग करने वाला पहला बोर्ड कौन सा है? वो है लियोनार्डो। तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं जो आर्डिनो ऊनो है ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर आर्डिनो का एक टाइप है। Question number five, Arduino IDE में कितनी बार सेटअप फंक्शन चलता है? तो आपको पता ही है, जब भी आप लोग आर्डिनो में प्रोग्राम लिखते हैं तो वहाँ पर जो दो मेन फंक्शन है, पहला है सेटअप और दूसरा है लूप, ये दोनों मेन फंक्शन होते हैं। बेसिकली जो कोड आप सेटअप फंक्शन के अंदर रखते हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक बार एग्जीक्यूट होता है। वहीं जो कोड आप लूप फंक्शन के अंदर लिखते हैं वो बार बार रिपीटेडली एग्जीक्यूट होता है। इसमें आप टिक करेंगे ऑप्शन नंबर वन, यानी कि एक बार फंक्शन चलता है, एक बार फंक्शन एग्जीक्यूट होता है। नेक्स्ट, सी प्रोग्रामिंग भाषा का प्रकार है। जो सी लैंग्वेज है वो किस स्टाइल को फॉलो करती है? मैंने आपको कई बार बताया है कि जो सी लैंग्वेज है ये प्रोसीजरल ओरिएंटेड लैंग्वेज है, तो इसमें आप टिक करेंगे ऑप्शन नंबर बी। वहीं जो पाइथन है ये object oriented language. Next, function input output pin को कॉन्फ़िगर करता है। वो कौन सा फंक्शन है जो इनपुट आउटपुट पिन को कॉन्फ़िगर करने के लिए उपयोग किया जाता है? जब भी आप लोगों को बताना होता है भैया मैं आर्डिनो बोर्ड की इस पिन को इनपुट के लिए या फिर आउटपुट के लिए यूज़ करते हैं, यूज़ कर रहा हूँ, तो उसके लिए आप लोगों को पिन मोड फंक्शन का यूज़ करना होता है। ध्यान दीजिएगा, जो पिन मोड है इसमें एम कैपिटल होता है, बाकी स्मॉल लेटर होता है। फॉर एग्जांपल, आपने, आपके पास ये आर्डिनो बोर्ड है, इस आर्डिनो बोर्ड में मान लीजिए यहाँ पर पिन नंबर ट्वेल्व है और यहाँ पर ग्राउंड है, ये पिन नंबर थर्टीन है और ये ग्राउंड है। आपने पिन नंबर थर्टीन से एक एलईडी कनेक्ट कर दी। इस केस में अब चूंकि जो एलईडी है उसको आप आउटपुट देंगे, उसको आप सिग्नल देंगे, उसको आप वोल्टेज देंगे, तब ये ब्लिंक होगी। हम ये कह सकते हैं कि जो पिन नंबर ट्वेल्व है इसे आप आउटपुट की तरह यूज़ कर रहे हैं। तो आप क्या लिखेंगे, जब लिखेंगे प्रोग्राम तो उसमें आप लिखेंगे भैया pin one minute, pin mode.
पिन मोड ब्रैकेट के अंदर कि भैया जो पिन नंबर ट्वेल्व है इसे मैं आउटपुट की तरह यूज़ कर रहा हूँ, और जो आउटपुट होता है या फिर इनपुट होता है उसे भी आप लोग कैपिटल लेटर में लिखते हैं। मैंने आप लोगों को आर्डिनो वाले चैप्टर में पढ़ाया है। इसमें क्या जाएगा, option number B pin mode. Next, एक सेकेंड में कितने मिली सेकेंड होते हैं? अगर आप लोगों ने प्रोग्राम क्रिएट किया होगा ब्लिंक एलईडी वाला, तो उसमें हम लोग एलईडी को कुछ टाइम के लिए डिले कर रहे थे और हम लोग वहाँ पर वैल्यू पास कर रहे थे वन थाउजेंड। तो वन थाउजेंड का मतलब होता है वन सेकेंड। अगर मैं आपसे कहूँ कि आपकी दस सेकेंड में कितने मिली सेकेंड होते हैं, तो आप क्या करेंगे, वन थाउजेंड में टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा कितना, टेन थाउजेंड। तो दस सेकेंड में कितने मिली सेकेंड होंगे, दस हज़ार मिली सेकेंड होंगे, क्योंकि एक सेकेंड में एक हज़ार मिली सेकेंड होते हैं। अगला, आर्डिनो ऊनो में सिर्फ डिजिटल पिन होती हैं, तो भैया ये सरासर गलत है। क्यों? क्योंकि आर्डिनो ऊनो में डिजिटल पिन भी होती हैं, एनालॉग पिन भी होती हैं, यूएसबी कनेक्टिविटी भी होती है, ठीक है, और एक्सटर्नल पावर सप्लाई देने के लिए पोर्ट भी होता है। तो आप कर देंगे फॉल्स, क्योंकि यहाँ पर लिखा गया है सिर्फ। अगर सिर्फ ना लगा होता तो आप इसको ट्रू कर सकते थे, लेकिन बच्चों के यहाँ पर लगा हुआ है सिर्फ, आप टिक करेंगे इसको फॉल्स, क्योंकि आर्डिनो ऊनो में एनालॉग और डिजिटल दोनों प्रकार की पिन होती हैं। Next, Arduino Uno Arduino board का सबसे प्रसिद्ध प्रकार है, तो जी बिल्कुल सही है, आर्डिनो ऊनो सबसे पॉपुलर बोर्ड है आर्डिनो के टाइप में। आर्डिनो के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया, जो आर्डिनो है इसे मैसिमो बेंजी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। वहीं जो जावा लैंग्वेज है इसे जेम्स गोसलिंग जी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। वहीं जो सी लैंग्वेज है इसे डेनिस रिची के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। आप टिक करेंगे option number C. Next, Arduino IDE किस लैंग्वेज में लिखी गई है? तो जो आर्डिनो आईडीई है, जो आर्डिनो आईडीई है इसे सी और सी प्लस प्लस लैंग्वेज का यूज़ करके लिखा गया है, यानी कि ए और डी दोनों। नेक्स्ट, आर्डिनो किस वर्ष में इंट्रोड्यूस किया गया? दो हज़ार पाँच में आर्डिनो को इंट्रोड्यूस किया गया था मैसिमो बेंजी के द्वारा। अगला क्वेश्चन इसमें नहीं है, थर्टीन ही इसमें क्वेश्चन है, तो हम क्या करते हैं तो यहाँ से सबमिट कर देते हैं, देन देखते हैं कोई क्वेश्चन हो गई, हालांकि इसमें कोई मिस्टेक नहीं हुई है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं और यहाँ पर जो रिजल्ट है वो कैलकुलेट होकर शो करेगा। तो बोल रहा है कि इस सेट में थर्टीन क्वेश्चन थे और आपने थर्टीन के थर्टीन क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं और आपने इनको सॉल्व करने के लिए छः मिनट बाईस सेकेंड का टाइम लिया है और आप यहाँ से सारे क्वेश्चन के आंसर के साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो बीस उसमें थे, तेरह इसमें कितने हो गए हैं, हाँ थर्टी थ्री, यानी कि अभी हमें क्या करना पड़ेगा, सात क्वेश्चन और सॉल्व करने पड़ेंगे, तब जाकर चालीस जो एम सी क्यूज़ हैं वो कंप्लीट होंगे। तो जो ये क्वेश्चन सारे हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप जरूर फिनिश करिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप यहाँ पर क्या करिएगा, खुद का टेस्ट लीजिएगा, तो इससे आप चेक कर पाएंगे कि आपने इस वीडियो से कितना एब्जॉर्ब किया है, आप कहाँ पर गलती कर रहे हैं। फिर हम क्या कर लेते हैं, कुछ क्वेश्चन जनवरी 2021 के पेपर के सॉल्व कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर जो सेट टू है इसको ओपन कर लेता हूँ और देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें क्या है। तो नाम वही है अपना पुराना, ओके। चलिए, एम क्यू टी टी का पूर्ण रूप है, तो एम क्यू टी टी का पूर्ण रूप message queuing telemetry transport protocol होता है। आर्डिनो ऊनो में प्रयोग किया जाने वाला माइक्रो कंट्रोलर क्या है? आपका आंसर आएगा A T mega three two eight P और पी का फुल फॉर्म पिको पावर होता है। नेक्स्ट, जी पी आई ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जी पी आई ओ का full form general purpose input output pin होता है, यानी कि आप टिक करेंगे ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा T C P I P layer नहीं है? आपको बताना है कि यहाँ पर जो लेयर दी गई हैं उनमें एक ऐसी लेयर है जो कि टी सी पी आई पी की लेयर नहीं है। एप्लीकेशन लेयर भी होती है, ट्रांसपोर्ट लेयर भी होती है, नेटवर्क लेयर भी होती है, बट डेटा लिंक लेयर नहीं होती है। एक बात और, जो नेटवर्क लेयर है इसको हम लोग नेटवर्क इंटरफेस लेयर या फिर इंटरनेट लेयर भी कहते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कम्युनिकेशन मीडियम उच्चतम हाईएस्ट डेटा रेट को सपोर्ट करता है? मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था कि जो ऑप्टिकल फाइबर है ये सबसे फास्टेस्ट डेटा ट्रांसमिट करने के लिए मीडियम है, माध्यम है। मैं आप टिक करेंगे ऑप्शन नंबर सी। बेसिकली जो वाईफाई है ये एक वायरलेस कम्युनिकेशन है, वहीं ब्लूटूथ भी वायरलेस कम्युनिकेशन मीडियम है। जो वाईफाई है इसका full form wi wireless fidelity होता है, जबकि जो इथरनेट है ये एक वायर्ड कम्युनिकेशन मीडियम है। एक बार मैं रिपीट करता हूँ, इथरनेट, ऑप्टिकल फाइबर ये दोनों वायर्ड कम्युनिकेशन हैं। वहीं जो ऑप्टिकल फाइबर है ये सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डेटा रेट को सपोर्ट करता है। अगला पॉइंट, ब्लूटूथ, वाईफाई ये दोनों ही वायरलेस मीडियम हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। IIoT का फुल फॉर्म क्या है और आपके इस बार एग्जाम के लिए जो IIoT है ये इम्पोर्टेंट है शॉर्ट नोट के पर्पज से। आपसे बोल देगा भैया IIoT को संक्षेप में समझाइए, तो आप IIoT को प्रिपेयर कर लीजिए। IIoT का full form industrial internet of things होता है।
C stands for VNC का फुल फॉर्म क्या होता है? Various network computer, virtual network computing, virtual network communication या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो जी बिल्कुल सही है, वीएनसी का full form virtual network computing होता है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number B. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्वेश्चन से संबंधित जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं बताने वाला नहीं हूं, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए जल्द ही हंड्रेड प्लस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की वीडियो लेके आने वाला हूं। तो आप लोग उस वीडियो को जरूर देखिएगा, जिससे आपको पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में हेल्प मिलेगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number second, one of the main characteristic of linked stream data is live streaming. Linked stream data की मुख्य विशेषताओं में से एक लाइव स्ट्रीमिंग है। तो ये बिल्कुल सही है। तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा true. Next, which board is first to use micro controller with in bulb USB? Build होगा, सॉरी बल्ड बिल्ड। तो बिल्ड यूएसबी में माइक्रो कंट्रोलर का उपयोग करने वाला पहला बोर्ड कौन सा है? लिली पैड, यूनो, रेड बोर्ड या फिर लॉन लेनार्डो? तो ये बिल्कुल सही है, जो लेनार्डो है ये पहला बिल्ड यूएसबी में माइक्रो कंट्रोलर का उपयोग करने वाला बोर्ड था। तो इसमें क्या जाएगा? Option number D. Next, how many wires does SPI protocol use? जो एसपीआई है ये कितने वायर को यूज करता है? फोर, टू, सिक्स, थ्री। जी बिल्कुल, जो एसपीआई प्रोटोकॉल है आपको बताना है कि जो एसपीआई है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि मैंने आप लोगों को कुछ देर पहले ही जो इम्पोर्टेंट फुल फॉर्म है उसकी वीडियो प्रोवाइड कराई है। अगर आपने उसको नहीं देखा तो आप उसको देख लीजिए। तो जो एस एस पी आई प्रोटोकॉल है ये चार वायर्स को यूज़ करता है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A. Next, what is E S P eight two six six? E S P eight two six six क्या है? सेंसर, वाईफाई मॉड्यूल, बोर्ड या फिर यूएसबी केबल? तो जी बिल्कुल सही है, जो E S P eight two double six है ये एक वाईफाई मॉड्यूल है। क्या है? वाईफाई मॉड्यूल है। आपको किन्हीं तीन सेंसर के नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं। और ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, भैया सेंसर क्या होता है, किन्हीं तीन सेंसर के बारे में या फिर पांच सेंसर, सेंसर के बारे में समझाइए। Next question number six, our dress code is an example of communication. हमारी ड्रेस का कोड किस प्रकार के कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है? वर्बल, नॉन वर्बल, रिटन या फिर स्पोकन? तो जी बिल्कुल, जो हमारा ड्रेस कोड है वो एक नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है, उदाहरण है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number B. Next seven, an open source stack for gateway and the edge.
गेटवे और एज के लिए एक ओपन सोर्स स्टैक है, तो वो कौन सा है? तो वो आपका हो जाएगा एक्लिप्स कूरा। क्या हो जाएगा? Eclipse Kura. Option number one minute, option number इसमें आप डी टिक करेंगे। बेसिकली जो ये आपका एक्लिप्स कूरा है इससे संबंधित एक फुल फॉर्म है and that is O S G I. तो ओ एस जी आई का full form open source gateway initiative होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए next question number eight, how many times setup function runs in Arduino I D. Arduino I D E में सेटअप फंक्शन कितनी बार रन होता है? दस बार, दो बार, एक बार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिए जो सेटअप फंक्शन होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक बार रन होता है, तो इसमें क्या जाएगा? Option number A is the correct answer. Next nine, what is the stability of pressure sensor. Pressure sensor की स्थिरता क्या है? Plus minus zero point seven five percent, plus minus zero point five percent, plus minus zero point three five percent या फिर plus minus zero point one two five percent. तो जी बिल्कुल, जो प्रेशर सेंसर है इसकी stability plus minus zero point thirty five percent F S होती है। बेसिकली एफ एस का फुल फॉर्म फुल स्केल होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Next ten, letter email telephone are example of. Letter email telephone किसके एग्जाम्पल हैं? मैसेज के, फीडबैक के, चैनल के या फिर इनकोडिंग के। तो जी बिल्कुल, लेटर ईमेल टेलीफोन ये सभी के सभी चैनल के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट इलेवन, IoT डिवाइस को डेटा के साथ जोड़ने का तरीका निम्न में से कौन सा है? इंटरनेट, क्लाउड, ऑटोमेटा या फिर नेटवर्क। तो जी बिल्कुल, IoT डिवाइस को डेटा के साथ में कनेक्ट करने के लिए हम लोग क्लाउड बेस्ड सर्विस का यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B, cloud is the correct answer. अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लग रही है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अगर आपकी श्रद्धा है या फिर आपकी इच्छा है तो। नेक्स्ट ट्वेल्व, आ connect the centre sender to the receiver. Sender को रिसीवर से कौन कनेक्ट करता है? चैनल, नॉइस, कम्युनिकेशन या फिर फीडबैक। तो सेंडर को रिसीवर से कनेक्ट कर, कनेक्ट करने का काम कौन करता है? चैनल। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A, channel is the correct answer. Next thirteen, which one of the following protocol is light weight. कौन सा प्रोटोकॉल लाइट वेट है और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईपी, एचटीटीपी, एमक्यूटीटी या फिर सीओएपी। तो ध्यान दीजिए, जो एमक्यूटीटी है जिसका full form MQ telemetry transport protocol होता है, ये एक लाइट वेट प्रोटोकॉल है। एक है एच टी टी पी, तो एच टी टी पी का full form hyper text transfer protocol होता है। Next question number 14, resources are identified by uniform resource identifier. संसाधनों की पहचान यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर के द्वारा की जाती है। सी ओ ए पी, H M T P, M Q T T या फिर टी सी पी आई पी। तो ध्यान दीजिए, जो सी ओ ए पी रिसोर्सेस होते हैं उनकी पहचान यू आर आई के द्वारा की जाती है। तो इसमें क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आपको सी ओ ए पी, एम क्यू टी टी इन दोनों का ही फुल फॉर्म कमेंट करना है। Next 15, a communication is a non stop. Communication एक नॉन स्टॉप क्या है? पेपर, प्रोसेस, प्रोग्राम या फिर प्लान। तो जी बिल्कुल, कम्युनिकेशन एक नॉन स्टॉप प्रोसेस होता है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number B. Next 16, a cellular network is expensive specially with many IoT device. एक सेलुलर नेटवर्क महँगा होता है खासकर कई उपकरणों के साथ। तो सिग्नलिंग, सिक्योरिटी, बैंडविड्थ या फिर पावर कंजप्शन। तो जी बिल्कुल, इसमें आप टिक करेंगे बैंडविड्थ। इसमें क्या टिक करेंगे आप? 1 मिनट, इसमें आप टिक करेंगे ऑप्शन 1 मिनट, हाँ, option number C bandwidth is the correct answer. CPU और पावर के साथ में बैंडविड्थ भी एक आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल होता है IoT उपकरणों को ऐड करने के लिए, कनेक्ट करने के लिए। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number C. Next, IoT data scalability include. IoT data scalability में क्या इंक्लूड है? Protocol abstraction, simple and fast installation, security with hardware या फिर डेटा स्टोरेज। तो जी बिल्कुल, IoT डेटा स्केलेबिलिटी में डेटा स्टोरेज शामिल है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number D. Next 18, allow us to control electronic component. कौन हमें कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को कंट्रोल करने की अनुमति देता है? रेस्टफुल एपीआई, सीओएपी एपीआई या फिर एचटीटीपी या फिर एमक्यूटीटी। तो जी बिल्कुल सही है, जो रेस्टफुल एपीआई है, और एपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A is the correct answer. Next, the response to a sender's message is called. जिस सेंडर को रिस्पॉन्स करना क्या कहलाता है? फूड बैंक, फीडबैक, फूड या फिर बैक। तो जी बिल्कुल, सेंडर के मैसेज का रिस्पॉन्स करना कहलाता है फीडबैक। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B, feedback is the correct answer. Next 20, which is the core wrapper of GSM. GSM का कोर रैपर कौन है? सीरियल, यूडीपी, जीपीएसटी ईएसटी या फिर जीरो एमक्यू रैपर। तो जी बिल्कुल, जीएसएम का मेन जो कोर रैपर है वो है जीरो एमक्यू रैपर। तो 20 में आप टिक करेंगे option number D is the correct answer.
Next 21, what kind of electronic document contains a public key? कौन सा इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट पब्लिक की को कंटेन करता है? पैन, पिन, डिजिटल सर्टिफिकेट या फिर बायोमेट्रिक? तो जी बिल्कुल, जो डिजिटल सर्टिफिकेट होता है उसमें पब्लिक की होती है, तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number C. Next 22, means communication without word. किसका मतलब ऐसा कम्युनिकेशन जो बिना शब्दों का है? Object communication, written communication, oral communication या फिर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। तो जी बिल्कुल, जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होता है उसका मतलब है कम्युनिकेशन विदाउट वर्ड, बिना शब्दों के संवाद। Next 23, C is type of programming language. C किस प्रकार की भाषा है? Object oriented, procedural, bit level या फिर फंक्शन। तो ये ध्यान दीजिए, जो सी लैंग्वेज है वो होती है प्रोसीजरल ओरिएंटेड लैंग्वेज, जबकि Python, Java, C plus plus, C sharp ये होती हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज। बेसिकली यहाँ पर बात सी की आई है तो सी का जो डेवलपर हैं, सी को डेनिस रिची के द्वारा डेवलप किया गया था, कब? 1972 में। तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात यह है कि जो सी लैंग्वेज है वो बी लैंग्वेज का सक्सीजर है। Next 24, M Q T T is better than H T T P for sending and receiving data. M Q T T H T T P की तुलना में डेटा को रिसीव और सेंड करने के लिए बेटर है। तो जी बिल्कुल, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ट्रू। बेसिकली एच टी टी पी का full form hyper text transfer protocol होता है, जबकि एम क्यू टी टी का full form message queuing telemetry transfer protocol होता है। नेक्स्ट, एक फंक्शन अन्यथा एक प्रक्रिया या उप दिनचर्या, हाँ पढ़ते हैं इंग्लिश वाला, a function otherwise known as a procedure or sub routine. जो फंक्शन है जिसे हम लोग प्रोसीजर या फिर सब रूटीन भी कहते हैं, is a piece of code, piece code का एक पीस होता है, that can not be used from elsewhere in a sketch. क्या उस पीस ऑफ कोड को हम अपने स्केच में कहीं भी यूज नहीं कर सकते हैं? तो ऐसा नहीं है, जो फंक्शन है उसको आप अपने स्केच में कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। चूँकि यहाँ पर लिखा गया है नॉट, तो ये हो जाएगा false. Next 26, which of the following protocols does the secure digital card application use? सुरक्षित डिजिटल कार्ड एप्लीकेशन निम्न में से किस प्रोटोकॉल का उपयोग करता है? X M P P, S P I या फिर एम क्यू टी टी या फिर एच टी टी पी एस।
तो जी बिल्कुल इसमें आ जाएगा एस पी आई प्रोटोकॉल। तो इसमें क्या आ जाएगा? S P I protocol is the correct answer. Next 27, specifies the function that will be called on error event. क्या स्पेसिफाई करता है कि फंक्शन ये कब तब, तब कॉल होगा जब कोई एरर मिलेगी? कॉल बैक, एरर, कनेक्ट या फिर रिकनेक्ट। तो जी बिल्कुल जो एरर है, जो एरर है, एरर स्पेसिफाई करता है कि भैया एरर होने पर कौन से फंक्शन को कॉल करना है। Specify the function that will be called on an error event. Next, hash is used to insert comments in the C program. क्या सी प्रोग्राम में हम लोग कमेंट बनाने के लिए हैश सिंबल का यूज़ करते हैं? तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स, क्योंकि हैश यूज़ करते हैं किसमें? पाइथन में या फिर पीएचपी में। जबकि जो सी लैंग्वेज है इसमें हम लोग डबल स्लैश या फिर स्लैश एस्टेरिस्क एस्टेरिस्क स्लैश इसका यूज़ करते हैं। तो ये आपके दोनों ही किसमें यूज होते हैं? सी लैंग्वेज में। Next 28, an identifier can start with. जो आइडेंटिफायर है वो किससे स्टार्ट हो सकता है? अल्फ़ाबेट से, अंडरस्कोर से या फिर किसी भी करेक्टर से या फिर ऑप्शन ए और ऑप्शन बी से। तो जी बिल्कुल जो आइडेंटिफायर है वो या तो अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होता है या तो अंडरस्कोर से स्टार्ट होता है। तो उसमें क्या आ जाएगा? Option number D. बट ध्यान दीजिए जो वेरिएबल होता है या फिर आइडेंटिफायर होता है वो कभी भी डिजिट से स्टार्ट नहीं होता है। नंबर दो, आइडेंटिफायर या वेरिएबल में स्पेस नहीं होना चाहिए। Next 29, number of keywords present in C language. C language में कितने कीवर्ड प्रेजेंट हैं? 32, 34, 62 या फिर 64। तो जी बिल्कुल सी लैंग्वेज में टोटल 32 कीवर्ड हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A. Next, I A A S stands for. I A A S का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आई ए एस का full form infrastructure as a service होता है। तो इसमें आप टिक करेंगे option number A. Next, how many pins does temperature sensor have? तापमान सेंसर में कितने पिन होते हैं? 5, 2, 4 या फिर 3? तो ध्यान दीजिए टेम्परेचर सेंसर में टोटल 3 लेग होते हैं, 3 टांगे होती हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number D, 3 legs is the correct answer. Next, which sensor is used in mobile phones? Mobile phone में कौन सा सेंसर यूज किया जाता है? Capacity touch sensor, temperature sensor, humidity sensor या फिर वेट सेंसर।
तो जो मोबाइल फ़ोन है या फिर जो पोर्टेबल डिवाइस होती हैं उसमें यूज़ होता है कैपेसिटिव टच सेंसर। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A is the correct answer. 33, our dress code is an example of communication. हमारे ड्रेस का कोड किस प्रकार की कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है? वर्बल, नॉन वर्बल, रिटन या फिर स्पोकन। इसका आंसर आपको कमेंट करना है क्योंकि ये क्वेश्चन क्या हो चुका है, रिपीट हुआ है। Next, number of methods in C O A P. जो सी ओ ए पी प्रोटोकॉल है इसमें कितने मेथड अवेलेबल हैं? 2, 5, 4 या फिर 3। तो ध्यान दीजिए जो सी ओ ए पी प्रोटोकॉल है इसमें टोटल आपके 4 मेथड हैं। कौन कौन से? आपने पढ़ा होगा एच टी एम एल में, अ, पोस्ट है ना, पोस्ट, गेट, ये आपने पढ़े हैं। तो इसके अलावा कौन कौन से हैं? पुट हो गया और डिलीट हो गया। तो ये आपके टोटल 4 मेथड हो गए जो कि, अ, सी ओ ए पी प्रोटोकॉल यूज करता है। Next, a speaker looks into the eyes of the audience. एक वक्ता दर्शकों की आंखों में देखता है। तो जो स्पीकर है वो कॉन्फिडेंस के साथ में ऑडियंस की आंखों में देखता है। तो इसमें क्या आ जाएगा? कॉन्फिडेंट, यानी कि option number A is the correct answer. The collection of data is achieved with changes. Data के कलेक्शन को किसके साथ, किस प्रकार की चेंजेस के साथ में अचीव किया जाता है? इंटेलिजेंस, कनेक्टिविटी, डायनेमिक नेचर या फिर इनरमस स्किल। जी बिल्कुल, ये जो आपके चेंजेस है ये होते हैं कौन से? डायनेमिक नेचर चेंजेस। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C is the correct answer. Next, one of the main characteristic of linked stream data is live streaming. ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है तो आपको इसका आंसर भी कमेंट करना है कि ये ट्रू है, ये ट्रू है कि फॉल्स है। Next, the IoT platform are mainly divided into how many types. IoT platform को कितने मेनली, मुख्यतः कितने प्रकार में डिवाइड किया गया है? 3 प्रकार में, 5 प्रकार में, 4 प्रकार में या फिर 2 प्रकार में। तो ध्यान दीजिए जो IoT प्लेटफॉर्म है इसको 4 प्रकार में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला आता है कंपनी बेस्ड, दूसरा आता है इंटरप्राइजेस बेस्ड, तीसरा आता है ई गवर्नमेंट बेस्ड, चौथा आता है बिजनेस ओरिएंटेड बेस्ड। तो ये आपके 4 कैटेगरी में IoT प्लेटफॉर्म को बांटा गया है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number C. Next, which pressure standard is used for gauge. Gauge के लिए कौन सा प्रेशर स्टैंडर्ड यूज होता है? Dead weight tester, manometer, pressure switches या फिर स्टेन गेज प्रेशर सेंसर। तो जी बिल्कुल, जो मैनोमीटर है जो कि एक प्रेशर स्टैंडर्ड है वो गेज के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B.
Next 40, electronic motor protection has which sensor? Electronic motor protection में कौन सा सेंसर यूज किया जाता है? Pressure sensor, touch sensor, temperature sensor या फिर ह्यूमिडिटी सेंसर? तो जी बिल्कुल, उसमें आपका यूज होता है टेम्परेचर सेंसर। तो इसमें क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, कि भैया जो लिमिट सेट की गई थी उसी लिमिट में टेम्परेचर है या फिर इससे ज़्यादा हो चुका है, उसको नापने के लिए हम लोग टेम्परेचर सेंसर का यूज़ करते हैं। Next 41, which axis accelerometer is mostly use in IoT? IoT में अधिकतम, अधिकतर किस एक्सिस एक्सेलरोमीटर का यूज होता है? 2 एक्सिस, 3 एक्सिस, 1 एक्सिस या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल? तो जी बिल्कुल, जो ये आपका एक्सेलरोमीटर है यहाँ पे 3 एक्सिस वाला एक्सेलरोमीटर यूज़ किया जाता है IoT में। बेसिकली जो ये आपका एक्सेलरोमीटर होता है, ये जो इसमें जो डिवाइस उसमें क्या ओरिएंटेशन हुआ है, कितने बार टैप किया गया है, कितने बार डबल टैप किया गया है, सेक किया गया है नहीं किया गया है, मोशन, इन सभी को क्या करता है, डिटेक्ट करता है, इनका पता लगाता है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B, 3 axis accelerometer. Next, does proximity sensor have a temperature sensor in it? क्या प्रॉक्सिमिटी सेंसर में तापमान सेंसर होता है? तो जी हाँ बिल्कुल, प्रॉक्सिमिटी सेंसर में तापमान सेंसर होता है। तो ये हो जाएगा ट्रू। आज टच काम से नहीं कर रहा है। Next 43, how many types of touch sensor are present? कितने प्रकार के टच सेंसर अवेलेबल हैं? 2, 3, 4 या फिर 5? तो ध्यान दीजिए, जो टच सेंसर हैं वो 2 प्रकार के अवेलेबल हैं। पहला होता है रजिस्टेटिव, कौन सा? रजिस्टिव, रजिस्टेटिव, रजिस्टिव, रजिस्टिव, और दूसरा होता है कैपेसिटिव। तो ये आपके दोनों क्या हैं, टच सेंसर के प्रकार हैं। पहला कौन सा है? रजिस्टिव, दूसरा है capacitive. Next, which of the following has a real time clock? किसमें रियल टाइम क्लॉक होती है? गैलीलियो जनरेशन 2 में, रास्पबेरी पाई में, आर्डिनो में या फिर रास्पबेरी पाई 3 में? तो जी बिल्कुल, जो गैलीलियो जन, जनरेशन 2 है इसमें real time clock, real time clock पाई जाती है। Next, I T S stand for, I T S का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet travel services, internet transportation security, intelligent transportation security या फिर इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज? बताइए। जी बिल्कुल, आई टी एस का full form intelligent transportation services होता है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number D. Next 46, which sensor can detect nearby object? कौन सा सेंसर आसपास की वस्तुओं को डिटेक्ट कर सकता है? प्रॉक्सिमिटी सेंसर, ह्यूमिडिटी, टच या फिर प्रेशर सेंसर?
तो जी बिल्कुल, जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है ये अपने आसपास की जो वस्तुएं हैं उनको डिटेक्ट कर सकता है, उनका पता लगा सकता है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A. 47, bits P W M for more precise control of servos and smoother response. Servos के अधिक सटीक नियंत्रण और स्मूथर रिस्पॉन्स के लिए किस बिट डी, किस पी डब्ल्यू एम बिट का यूज़ किया जाता है? 14 बिट, 12 बिट, 8 बिट या फिर 6 बिट। तो जी बिल्कुल, जो 8 बिट पी डब्ल्यू एम होता है उसका यूज़ किया जाता है। Next 48, which among the following is more powerful? कौन सा सबसे पावरफुल है? Raspberry Pi 2 model, 3 model, Galileo generation 2 board या फिर गैलीलियो जनरेशन 1 बोर्ड? बताइए जी। तो बिल्कुल सही है, जो रास्पबेरी पाई 3 मॉडल है ये सबसे ज़्यादा पावरफुल है। Next 49, IoT promotes the creation of IoT terminal industry. IoT IoT terminal उद्योग के निर्माण को बढ़ावा देता है। डिवाइसेस, नेटवर्क, क्लस्टर्स या फिर थिंग्स। तो इसमें आप फिल करेंगे option number C, cluster is the correct answer. Next 50, the use of R F I D in product logistic may realise automatic acquisition of logistic information. उत्पाद रसद में आर एफ आई डी का उपयोग रसद जानकारी के स्वतः अधिग्रहण का एहसास करा सकता है। तो जी बिल्कुल, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ट्रू। बेसिकली जो आर एफ आई डी है इसका फुल फॉर्म आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आर एफ आई डी का full form radio frequency identification होता है। Next 51, which of the future application of IoT. IoT का कौन सा एक फ्यूचर एप्लीकेशन है? तो इसमें आप टिक करेंगे role of green IoT system. Next 52, the core element is operated by. Core element को किसके द्वारा ऑपरेट किया जाता है? तो आपका आंसर आएगा IoT सर्विस प्रोवाइडर।
तो सबसे पहला पॉइंट आता है ये कि जो इंटर IoT है इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो IoT का full form internet of things होता है। क्या होता है? Internet of things. Basically जो IoT है ये एक नेटवर्क है जिसमें ऑब्जेक्ट या फिर थिंग्स को इंटरनेट के जरिए कनेक्ट किया गया है और वो क्या करती हैं, डिवाइसेस कम्युनिकेशन करती हैं। बेसिकली IoT एक एडवांस ऑटोमेशन व एनालिटिक्स सिस्टम है जो सेंसर, क्लाउड, मैसेजिंग व इलेक्ट्रॉनिक आदि के साथ में डील करता है। आपसे पूछेगा कि IoT नेटवर्क है तो आपको आंसर टिक करना है इंटरकनेक्टेड डिवाइसेस का कलेक्शन। अगला टर्म आता है कि जो internet of things है ये टर्म किसके द्वारा यूज किया गया था या किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था? तो आपका आंसर आएगा केविन अस्तो। कब? 1999। नेक्स्ट इसके बाद जो कि एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछेगा
कि IoT के लिए आईपी का कौन सा वर्जन बेस्ट है, तो आपको आंसर टिक करना है IPv6। जैसा कि आप जानते हैं कि जो आईपी है, जिसका फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, इसके सबसे ज़्यादा पॉपुलर दो वर्जन हैं। पहला है IPv4, दूसरा है IPv6। कौन कौन सा? IPv4 और IPv6। तो बेसिकली जो IPv4 है इसका full form internet protocol version 4 होता है और ये 32 बिट का होता है। कितना होता है? 32 बिट का होता है। जबकि जो IPv6 है इसका full form internet internet protocol version 6 होता है, जो कि 128 बिट का होता है। तो आपको ये भी याद रखना है। तो आपको टिक करना है कि जो IPv, जो IoT है उसके लिए IPv6 यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 बेस्ट है और ये 128 बिट का होता है और ये एक इम्पॉर्टेंट MCQ आपके एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट MCQ आ सकता है कि IoT एनालिटिक्स के लिए कौन सी लैंग्वेज बेस्ट है, तो आपको आंसर टिक करना है IoT एनालिटिक्स के लिए पाइथन लैंग्वेज बेस्ट है। देन इसके बाद अगला क्वेश्चन SSH। जी सलोनी, सुभी, निरंजन, बहुत बढ़िया। तो जो SSH है ये एक नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल है। क्या है? नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल है। और SSH का फुल फॉर्म सिक्योर सेल होता है। क्या होता है? सिक्योर सेल होता है। बेसिकली ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि SSH किस लेयर पे काम करता है, तो आपका आंसर आएगा नेटवर्क लेयर पे काम करता है। देन इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि U, UART communication में स्टार्टिंग बिट हमेशा क्या होती है, तो आपको आंसर टिक करना है जीरो। UART कम्युनिकेशन में स्टार्टिंग बिट जीरो होती है। इसके अलावा जो भी HTTP रिसोर्सेस हैं और HTTP का full form hyper text transfer protocol होता है, जो कि TCP पोर्ट 80 पे काम करता है। जबकि आपने एक सुना होगा टेलनेट, जो टेलनेट है ये TCP का पोर्ट नंबर 23 यूज करता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो जो भी HTTP रिसोर्सेस हैं उनको URI यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर के द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो HTTP रिसोर्सेस हैं उसको किसके द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है, तो आपको आंसर टिक करना है यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर। देन इसके बाद पूछेगा कि पैकेट स्नीफर है, तो आपको आंसर टिक करना है पैसिव रिसीवर। जो पैकेट स्नीफर है ये एक प्रकार का पैसिव रिसीवर है। देन इसके बाद एक important full form and that is PWM। तो जो PWM है इसका full form pulse with modulation होता है। क्या होता है? Pulse with modulation. Next, piconet के, पिकोनेट के इंटरकनेक्टेड कलेक्शन को क्या कहते हैं, तो आपका आंसर आएगा स्कैटर। क्या? स्कैटर। नेक्स्ट, आपसे पूछेगा ट्रू फॉल्स में कि क्या IoT में एक ही एंटीना से रिसीवर और ट्रांसमीटर के लिए यूज कर सकते हैं, यानी कि IoT में एक ही एंटेना को रिसीवर और ट्रांसमीटर के, के लिए यूज कर सकते हैं। तो आपको आंसर टिक करना है जी हाँ, एक ही एंटीना से हम लोग रिसीव और ट्रांसमिट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछेगा एमसीक्यू में कि IoT में एंड टू एंड, IoT में एंड टू एंड कम्युनिकेशन कौन सी लेयर प्रोवाइड करती है, तो आपका आंसर आएगा ट्रांसपोर्ट लेयर। और जो ट्रांसपोर्ट लेयर है इस पे सबसे ज़्यादा यूज होने वाले प्रोटोकॉल दो हैं, कौन कौन सा? पहला है टीसीपी और दूसरा है यूडीपी। जो टीसीपी है ये कनेक्शन ओरिएंटेड होता है, जबकि जो यूडीपी है होता है। बेसिकली आपसे पूछता है ट्रू फॉल्स में कि क्या टीसीपी कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है, तो आपको आंसर टिक करना है जी नहीं, टीसीपी कनेक्शन ओरिएंटेड है। इसको आप ध्यान से नोट कर लीजिए कि जो टीसीपी है, क्या मैंने क्या बोला है, पल्स, हाँ हाँ यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक, यहाँ पे डब्ल्यू आई डी टी एच आएगा, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, ठीक है। पल्स विद मॉड्यूलेशन, यहाँ पर क्या आएगा, डब्ल्यू आई डी टी एच होता है, यहाँ पर जो स्पेलिंग उसमें एरर आ गई है, यहाँ पर डब्ल्यू आई डी टी एच होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। किसने कमेंट किया है? सांग श्रीवास्तव, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, तो बेसिकली आपसे पूछता है कि जो IoT है उसमें एंड टू एंड कम्युनिकेशन कौन सी लेयर प्रोवाइड करती है, तो आपका आंसर आएगा ट्रांसपोर्ट लेयर। और ट्रांसपोर्ट लेयर पे ही टीसीपी और यूडीपी ये दोनों प्रोटोकॉल वर्क करते हैं। जो टीसीपी है ये कनेक्शन ओरिएंटेड होता है, जबकि जो यूडीपी है ये कनेक्शन लेस होता है, और ये दोनों ही प्रोटोकॉल ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करते हैं। बेसिकली जो टीसीपी है इसका full form transmission control protocol होता है, जबकि यूडीपी का full form user datagram protocol होता है। बेसिकली यहाँ से टीसीपी से ध्यान आया कि आपके एग्जाम के लिए टीसीपी आईपी मॉडल और ओएसआई मॉडल ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से आपके एग्जाम में एक छप सकता है। बेसिकली जो टीसीपी आईपी है इसका full form transmission control protocol internet protocol होता है। बेसिकली जो टीसीपी आईपी मॉडल है इसमें चार लेयर होती हैं। कितनी लेयर होती हैं? इसमें चार लेयर होती हैं। अगर आपके ऑप्शन में चार लेयर नहीं है तो आपको टिक करना है पांच लेयर। कितनी? पांच लेयर। लेकिन जो ओएसआई मॉडल है जिसका full form open system interconnection होता है, इसमें टोटल सेवन लेयर होती हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो आई टू सी है इसका फुल फॉर्म आपको याद होना चाहिए। आई टू सी को हम लोग आई आई सी भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? आई आई सी।
और इसका full form inter integrated circuit होता है। बेसिकली ये एक टू वायर इंटरफेस है। नेक्स्ट, जो लाइट सेंसर है वो एक फोटो डिटेक्टर भी होता है। Next, facial recognition, retina, badge, fingerprint, ये क्या है? ये सभी के सभी बायोमेट्रिक टेक्निक्स हैं। देन इसके बाद आपसे पूछता है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो आईपीसेक है ये किस लेयर पे काम करता है, तो आपका आंसर आएगा नेटवर्क लेयर पर। और जो आईपीसेक है इसका full form internet protocol security होता है। इसके बाद आता है एससीटीपी, तो जो एससीटीपी है ये ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करता है। इसके अलावा आपसे पूछेगा कि ओपन IoT आर्किटेक्चर में कितने मेन एलिमेंट हैं, तो आपको आंसर टिक करना है कि इसमें सेवन मेन एलिमेंट हैं। देन इसके बाद जो राउटर होता है, जो राउटर है वो नेटवर्क लेयर पे काम करता है। Basically router, hub, switch, repeater, ये सभी के सभी क्या हैं, नेटवर्किंग डिवाइस हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो आई पी वी फोर है ये थर्टी टू बिट का होता है, जबकि जो आई पी वी सिक्स है ये एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। वहीं जो मैक एड्रेस है यानी कि मीडिया एक्सेस कंट्रोल, ये फोर्टी एट बिट का होता है। बेसिकली आपसे पूछेगा कि क्या आईपी क्या आईपी एड्रेस को हम फिजिकल एड्रेस कहते हैं, तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स। क्यों? क्योंकि जो आईपी एड्रेस है, जो आईपी एड्रेस है इसको हम लोग बोलते हैं लॉजिकल एड्रेस। क्या बोलते हैं? लॉजिकल एड्रेस। जबकि जो मैक एड्रेस है जो कि 48 बिट का होता है, इसको हम लोग फिजिकल एड्रेस या फिर हार्डवेयर एड्रेस कहते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो आईपी है इसको हम लोग लॉजिकल एड्रेस कहते हैं, और ये क्वेश्चन ट्रू फॉल्स में आने की संभावना है। नेक्स्ट आपसे पूछेगा कि ओएसआई मॉडल की किस लेयर को पोर्ट लेयर भी कहते हैं, तो आपका आंसर आएगा सेशन लेयर, कि ओएसआई मॉडल की सेशन लेयर को पोर्ट लेयर कहते हैं। इसके बाद WiFi, sensor, RFID, automat autonomic computing M to M system की की कंपोनेंट हैं। आपसे पूछेगा कि M to M, M to M यानी कि मशीन टू मशीन सिस्टम के कौन-कौन से मेन कंपोनेंट हैं, तो आपको आंसर टिक करना है wifi, sensor, RFID, autonomic computing, ये सभी सभी क्या हैं, एम टू एम सिस्टम की कंपोनेंट हैं। नेक्स्ट इसके बाद आपसे पूछ सकता है कि सबसे पहली IoT रिकॉग्नाइज्ड डिवाइस कौन सी थी, तो आपको आंसर टिक करना है एटीएम। देन इसके बाद जो ये आपका आर्डिनो यूनो है, जो आर्डिनो यूनो है, इसमें AT mega three two eight P इस माइक्रो कंट्रोलर का यूज़ किया जाता है। बेसिकली जो ये पी है इसका फुल फॉर्म आपसे ट्रू फॉल्स में पूछता है, तो जो पी है इसका फुल फॉर्म पिको पावर होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट, जब स्केच स्टार्ट होता है तो जो सेटअप फंक्शन है वो कॉल किया जाता है और पूरे प्रोग्राम में जो सेटअप फंक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ एक बार ही रन होता है। आपसे पूछता है कि जो सेटअप फंक्शन है वो कितनी बार एग्जीक्यूट होता है, तो आपका आंसर आएगा एक बार रन होता है, एक बार रन होता है। क्या है? बहुत बढ़िया। जी आशीष कुमार जी, मेरे पास अभी m4-r5 का कोई भी कंटेंट नहीं है। जो कंटेंट मेरे पास है वो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करने की प्रयास कर रहा हूँ। जी, जिनका एग्ज़ाम आईसीटी का है, मैंने आप लोगों के लिए पहले से ही जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, उसकी वीडियो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। आप लोग आईसीटी प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, उसको पढ़ने से आपका एग्ज़ाम 100% पास हो जाएगा। मैंने उतना कंटेंट आपको प्रोवाइड कर दिया है जित-, जितना आपके लिए इनफ है। देन इसके बाद जो पिन मोड फंक्शन है ये इनपुट आउटपुट पिन को कॉन्फ़िगर करता है। आपको क्या करेगा, ऑप्शन देगा कुछ फंक्शन के, आपसे कहेगा कि इनमें से कौन सा फंक्शन इनपुट आउटपुट पिन को कॉन्फ़िगर करता है, तो आपका आंसर आएगा पिन मोड फंक्शन। नेक्स्ट एक होता है डिले फंक्शन। क्या होता है? डिले फंक्शन। तो जो डिले फंक्शन है ये प्रोग्राम लाइन में डिले करने के लिए यूज करते हैं। बेसिकली जब जो वैल्यू हम लोग इस मेथड के अंदर पास करते हैं वो मिली सेकेंड में होती है और आपके एग्जाम में इससे ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन आता है। आपसे कहेगा कि क्या ऐसे लिख देगा डिले ब्रैकेट के अंदर 5000, आपसे कहेगा कि क्या इस स्टेटमेंट से 50 सेकेंड का डिले होगा, तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स। क्यों? क्योंकि एक सेकेंड में 1000 मिली सेकेंड होते हैं और आपको ये यूनिट याद होनी चाहिए क्योंकि ये यूनिट बहुत ही काम की है। अगर मैंने आपसे कहा कि क्या हुआ है डिले जो फंक्शन है उसके अंदर 1000 वैल्यू पास की गई है, तो इसका मतलब क्या है, इसमें कितना डिले होगा, तो आपका आंसर आएगा कि इस स्टेटमेंट से एक सेकेंड का डिले होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद डिजिटल राइट पिन पर वैल्यू आउटपुट करता है। आपसे पूछेगा कि किस पिन पर जो कौन सा फंक्शन पिन पर वैल्यू आउटपुट करता है, तो आपका आंसर आएगा डिजिटल राइट फंक्शन पिन पर वैल्यू आउटपुट करता है। इसके अलावा जो सीरियल मॉनिटर है ये एक प्रकार का टूल है, इसका यूज हम लोग डिबगिंग के रूप में करते हैं, टेस्टिंग के रूप में करते हैं और आर्डिनो बोर्ड से सीधे कम्युनिकेशन करने के लिए करते हैं। तो ये एक टूल इंपॉर्टेंट टूल है। आपसे कह देगा कि आर्डिनो बोर्ड से सीधे कम्युनिकेशन करने के लिए कौन सा टूल यूज किया जाता है, तो आपका आंसर आएगा सीरियल मॉनिटर। देन इसके बाद आर्डिनो RuspyBN, device Hive, open SCADA, home assistant, device hub, ये क्या है? ये सभी के सभी IoT डेवलपमेंट व टेक्नोलॉजी हैं और ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट भी। देन इसके बाद IoT का ब्रेन किसे कहते हैं? तो आपका आंसर आएगा माइक्रो कंट्रोलर। क्या आएगा? Micro controller. देन इसके बाद अगला topic H T T P, M Q T T and इसके बाद A M Q P, D D S and C O A P, ये पांचों ही प्रोटोकॉल एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल हैं। आपसे पूछ देगा कि इनमें से कौन सा एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है या फिर नहीं, तो ध्यान दीजिए ये सबसे ज़्यादा यूज होने वाले एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। कौन कौन सा? पहला है एच टी टी पी, इस full form hyper text transfer protocol. इसके बाद एम क्यू टी टी यानी कि मैसेज यहाँ पर क्यूइंग होगा, message queuing telemetry transport protocol, या फिर कभी-कभी आपको दे देगा एम क्यू टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट, ये दोनों ही फुल फॉर्म एम क्यू टी टी के होते हैं। इसके बाद जो ए एम है, जो ए एम क्यू पी है, इसका full form advanced message queuing protocol होता है। इसके अलावा जो डी डी एस है, इसका full form data distribution service होता है। इसके अलावा जो सी ओ ए पी है, ये कंस्ट्रेंट एप्लीकेशन प्रोटोकॉल होता है और ये सारे प्रोटोकॉल एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल होते हैं। देन इसके बाद यू डी पी और टी सी पी, ये दोनों ही प्रोटोकॉल ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल हैं। इसके अलावा जो सिक्स लो डब्ल्यू पैन है, ये क्या है? ये सभी के सभी नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल हैं। आईपी और सिक्स एल ओ डब्ल्यू पैन, ये दोनों ही नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल हैं, जबकि L P WAN data link layer protocol है। इथरनेट बी एल ई यानी कि ब्लूटूथ लेवल एनर्जी, ये तीनों ही, ये दोनों ही प्रोटोकॉल फिजिकल लेयर प्रोटोकॉल हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। बेसिकली आपके एग्जाम में जो लेयर से, से क्वेश्चन बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं। इसके बाद जो भी जावा फाइल होती है IoT में, उसका एक्सटेंशन डॉट जार होता है। क्या होता है? डॉट जे ए आर। तो आपसे पूछेगा IoT में जावा फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है, तो आपको आंसर टिक करना है डॉट जार, डॉट जावा नहीं टिक करना है, क्योंकि जब आपको ऑप्शन देगा तो उसमें देगा डॉट जावा, तो जावा नहीं टिक करना है, क्या टिक करना है? डॉट जार। जब पूछेगा क्या IoT में जावा फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है। देन इसके बाद आपसे पूछेगा कि IoT इन्वायरमेंट कितने प्रकार की वॉइस कम्युनिकेशन को सपोर्ट करती है, तो आपका आंसर आएगा तीन। कौन कौन से? पहला है बाई डायरेक्शनल, दूसरा है मोनो डायरेक्शनल, तीसरा है वॉइस रिकॉग्निशन। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो IoT एनवायरनमेंट है वो तीन प्रकार की वॉइस कम्युनिकेशन को सपोर्ट करता है।
आपसे पूछ सकता है कि अपलोड स्केच, जो ये ऑप्शन है अपलोड स्केच, ये किस मेन्यू में होता है? तो आपका आंसर आएगा कि ये स्केच मेन्यू में होता है। किस में होता है? स्केच मेन्यू में होता है। नेक्स्ट सी I S C, तो जो सी I S C है इसका full form complex instruction set computer होता है, जबकि आर I S C का full form reduced instruction set computer होता है। इसके बाद जो डी एच सी पी है, जो डी एच सी पी है ये यू डी पी का पोर्ट यूज़ करता है, हालांकि टी सी पी का भी यूज़ करता है, बट आपको यू डी पी टिक करना है। अगर टी सी पी और यू डी पी दिया हो तो आपको इसी पे टिक करना है, बस, क्योंकि जो डी एच सी पी है ये, ये यू डी पी और टी सी पी को सपोर्ट करता है, बट हम लोग यू डी पी को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। इसके अलावा ब्लूटूथ, U A R T, wifi, ये क्या हैं? ये सभी के सभी डेटा लिंक लेयर टेक्नोलॉजी हैं। आपसे क्या करेगा, पूछेगा क्वेश्चन में कि भैया एक ऑप्शन ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये, चौथा ये, तो एक में दे देगा ब्लूटूथ, दूसरे में यू ए आर टी, तीसरे में वाईफाई और चौथे में कोई अलग से। तो आपसे कहेगा कि इनमें से कौन सी एक डेटा लिंक लेयर टेक्नोलॉजी नहीं, आपको टिक करना रहेगा जिस ऑप्शन में ब्लूटूथ, U A R T, wifi इन तीनों के अलावा जो कोई अन्य हो तो आपको उसको टिक करना रहेगा, वो डेटा लिंक लेयर का टेक्नोलॉजी नहीं रहेगी। देन इसके बाद आपसे पूछेगा कि जो ब्लूटूथ 5.0 है उसके क्या फीचर्स हैं, तो आपको आंसर टिक करना है कि इसमें क्या होती है, दो गुना स्पीड, चार गुना रेंज और दो गुना सॉरी आठ गुना। यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा एट गुना, एट एक्स डेटा, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा। यहाँ पर क्या आएगा, टू एक्स स्पीड, यानी कि दो गुना स्पीड इसमें मिलती है, चार गुना रेंज है और आठ गुना डाटा है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आपसे पूछेगा कि जो डब्ल्यू पी ए है ये किस में यूज होती है, तो आपका आंसर आएगा वाईफाई में यूज होती है, और जो डब्ल्यू पी ए है इसका ऑप्शन वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस होता है। शिवम शर्मा, आईसीटी आईसीटी रिसोर्सेस वालों के लिए भी क्या है ये है सर? जी नहीं, आईसीटी और iot का कोई भी कनेक्शन नहीं है, इनका जो सिलेबस है वो बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। और मैंने आप लोगों के लिए जो आईसीटी है उसकी बना दी है प्लेलिस्ट, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। आप लोग सिर्फ और सिर्फ उन्हीं वीडियोस को देख लीजिए तो आपका एग्जाम अच्छे ग्रेड से क्रैक हो जाएगा। नेक्स्ट अगला आता है, आपसे पूछेगा कि किस एपीआई, हाँ ये तो हो चुका, ठीक। तो जो आपकी रेस्टफुल एपीआई होती है और एपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है ये आपको कमेंट करना है। देखते हैं कि कौन सबसे पहले एपीआई का फुल फॉर्म कमेंट करता है, देखते हैं जरा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर आपकी श्रद्धा हो, आपकी इच्छा हो तो। अभी तक किसी ने भी एपीआई का फॉर्म कमेंट नहीं किया है।
बताइए एपीआई का फुल फॉर्म क्या होगा? जब ये हाईएस्ट जाए तो इसके लेना स्क्रीनशॉट, देखते हैं क्या है मांजरा। अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया है। एपीआई का फुल फॉर्म आपसे पूछ सकता है। हाँ जी, आंसर आना शुरू हो चुके हैं। सुमित मलिक जी बिल्कुल, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस क्या होता है? एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। तो जो रेस्टफुल एपीआई होती है क्या कर, ये क्या करती है? ये इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को कंट्रोल करती है। देन इसके बाद आपसे कि स्मोक व फायर डिटेक्ट करने के लिए कौन सा सेंसर बेस्ट है, तो आपको आंसर टिक करना है स्मोक सेंसर बेस्ट है। इसके अलावा MongoDB, InfluxDB, SQLite, Apache Cassandra, Rethink DB, ये क्या हैं? ये सभी के सभी डेटाबेस हैं जो हम लोग IoT यानी कि internet of things में यूज करते हैं। तो आपको इन डेटाबेस के नाम मालूम होने चाहिए। अगला पॉइंट आता है smoke, one minute, hmm, smoke sensor, IR sensor, gas sensor, pressure sensor, proximity sensor, motion sensor, temperature sensor, ये वो सेंसर हैं जो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछ सकता है कि जो IoT एप्लीकेशंस हैं इनमें से कौन सा है या फिर नहीं है, या फिर कुछ के बारे में बताइए। तो ध्यान दीजिए, smart grids and energy saving, smart home, smart city, traffic monitoring, earthquake detection, ये सभी के सभी क्या हैं? IoT के एप्लीकेशन हैं, IoT के अनुप्रयोग हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन इसके बाद आपसे पूछता है कि IoT सिस्टम के मेन कंपोनेंट कितने हैं, तो आपको आंसर टिक करना है चार। ध्यान दीजिए, मैंने आपको इसके पहले बताए थे ओपन IoT आर्किटेक्चर के मेन कंपोनेंट कितने होते हैं, तब आपका आंसर आएगा सात। बट यहाँ पर पूछा गया है IoT सिस्टम के मेन कंपोनेंट, तो आपको आंसर टिक करना है चार। जब पूछेगा ओपन IoT आर्किटेक्चर, तब आपको टिक करना है सेवन। तो जो IoT सिस्टम है इसके चार मेन कंपोनेंट कौन-कौन से हैं? पहला आता है सेंसर, दूसरा आता है कनेक्टिविटी, तीसरा आता है डेटा प्रोसेसिंग, चौथा आता है रखना है। अगला आता है आर एफ आई डी। तो जो आई डी है इसका full form radio frequency identification होता है और ये एक इम्पॉर्टेंट फुल फॉर्म है। बेसिकली आपसे पूछता है कि अगर आर एफ आई डी दो एंटीना वाला है तो उसको हम क्या कहते हैं, तो आपका आंसर आएगा बायोस्टैटिक। क्या आएगा? बायोस्टैटिक। अगर आर एफ आई डी में एक एंटीना है तो उसको हम बोलते हैं मोनोस्टैटिक। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन इसके बाद एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और 99% चांस है कि आपके एग्जाम में इस प्रोटोकॉल से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, and that is M Q T T. तो जो एम क्यू टी टी है AMQP है, COAP है, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है, तो आप इसके बारे में पढ़ के जाइएगा। देन इसके बाद पहला टर्म आता है MQTT, तो है क्या? तो MQTT light weight public subscribe sorry publish subscribe network protocol है, जिसका काम क्या है, जो कि TCP/IP इस पे रन करता है। इसके अलावा जो MQTT है वो मशीन टू मशीन यानी कि M2M और IoT कनेक्टिविटी प्रोटोकॉल भी है। इसके अलावा आपसे पूछता है कि MQTT और HTTP में कौन सा बेटर है डेटा सेंडिंग और रिसीविंग के लिए, तो आपका आंसर आएगा कि जो MQTT है ये HTTP से काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट, MQTT HTTP से लाइट है। आपसे पूछता है कि क्या ट्रू फॉल्स में कि क्या MQTT HTTP से लाइट है, तो आपको आंसर टिक करना है जी हाँ, MQTT HTTP से लाइट वेट होता है। देन इसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछता है ट्रू फॉल्स में कि क्या MQTT स्टैंडर्ड है, तो आपको आंसर टिक करना है जी हाँ, जो MQTT है वो एक स्टैंडर्ड है। आपसे पूछता है कि जो MQTT है उसके लिए कौन सा एक मेन मेन पोर्ट है, कौन सा एक सिक्योर रजिस्टर्ड पोर्ट है, तो आपको आंसर टिक करना है अट्ठासी तिरासी जो होता है ये एक रजिस्टर्ड प्रोटो रजिस्टर्ड पोर्ट है MQTT के लिए। ठीक है, क्या लिंक हम्म कमेंट करो। अगला जो टी प्रोटोकॉल है ये कैसा होता है, तो ये होता है मैसेज ओरिएंटेड। देन इसके बाद जो MQTT है ये भी क्या है, एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट MQTT, जो MQTT है इसका डिफ़ॉल्ट पोर्ट 1883 होता है। ध्यान दीजिए, जो ये आपने देखा था ये एक सिक्योर पोर्ट था, कौन सा, ये सिक्योर पोर्ट था, बट ये कौन सा है, ये डिफ़ॉल्ट पोर्ट है, कौन सा, अट्ठासी तिरासी। नेक्स्ट आपसे पूछता है ट्रू फॉल्स में कि क्या MQTT सिक्योरिटी सपोर्ट करता है, तो जी हाँ, आपका आंसर आएगा true. Next, low bandwidth environment में मशीन टू मशीन टेलीमेट्री के लिए एक प्रोटोकॉल है, कौन, MQTT। अगला आता है RPI, जिसको हम बोलते हैं रसबेरी पाई। तो आपसे पूछता है कि रसबेरी पाई में पावर सप्लाई करने के लिए कौन सा इंटरफेस अवेलेबल है, तो आपका आंसर आएगा USB, यानी कि यूनिवर्सल सीरियल बस। आपसे पूछता है कि रसबेरी पाई में टोटल USB पोर्ट कितने होते हैं, तो आपका आंसर आएगा चार। पूछेगा कि क्या रसबेरी पाई की इंटरनल मेमोरी होती है, तो आपका आंसर आएगा जी हाँ, इंटरनल मेमोरी होती है। नेक्स्ट अगला आता है आर्डिनो। तो जो आर्डिनो है क्या है, तो कंट्रोलिंग के लिए, कंट्रोलिंग के लिए प्रोग्राम किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा जाता है। आपसे पूछता है कि जो आर्डिनो की प्रोग्रामिंग है वो किस लैंग्वेज में कर सकते हैं, तो आपका आंसर आएगा कि किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कर सकते हैं, चाहे आपकी सी हो, सी प्लस प्लस हो या फिर पाइथन हो। हालांकि आपके सिलेबस में क्या है, सी लैंग्वेज है। सी लैंग्वेज से याद आया कि जो सी लैंग्वेज है, जो सी लैंग्वेज है ये प्रोसीजरल ओरिएंटेड है, जिसे 1972 में डेनिस रिची के द्वारा डेवलप किया गया था। और जो सी लैंग्वेज है इसमें टोटल 32 कीवर्ड होते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे पूछ सकता है कि क्या एक फंक्शन के अंदर दूसरे फंक्शन को डिफाइन कर सकते हैं, तो आपका आंसर आएगा फॉल्स। क्यों? क्योंकि लैंग्वेज में एक फंक्शन के अंदर दूसरे फंक्शन को कॉल, सॉरी, डिफाइन नहीं कर सकते हैं, बट कॉल कर सकते हैं। अगला पूछता है कि जो कि ट्रू फॉल्स में कि क्या आर्डिनो आईडीई एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है, तो आपका आंसर आएगा जी हाँ, आईडीई एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है। आपको आईडीई का फुल फॉर्म कमेंट करना है। इसके बाद आपसे पूछता है कि जो आर्डिनो है, इसमें जो आर्डिनो यूनो है, इसमें कौन सा माइक्रो कंट्रोलर यूज़ किया जाता है, तो आपका आंसर आएगा AT mega three two eight P. और आपको पी, जो पी है, इसका फुल फॉर्म कमेंट करना है। नेक्स्ट, आर्डिनो कितने प्रकार के होते हैं, तो आपका आंसर आएगा आर्डिनो 8 प्रकार का होता है। 4 कौन से हैं, 4 आपके होते हैं आर्डिनो बोर्ड, 4 होती हैं आर्डिनो सील्ड। अब बात ये आती है कि जो आई आपसे पूछता है कि जो आर्डिनो है इसे किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, तो आपका आंसर आएगा मैसिमो वांजी। कब? 2005 में। बेसिकली जो आर्डिनो यूनो है इसका सबसे प्रसिद्ध वर्जन कौन सा है, आर्डिनो यूनो। मैंने आपको बताया कि जो आर्डिनो है ये आपका 8 प्रकार का होता है, जिनमें 4 क्या हैं, आर्डिनो बोर्ड हैं, 4 क्या हैं, 4 हैं आर्डिनो सील्ड। तो जो ये आर्डिनो के 4 प्रकार हैं उनमें से जो आर्डिनो यूनो है, जो आर्डिनो यूनो है ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर इसका एक प्रकार है। नेक्स्ट आपसे पूछेगा ट्रू फॉल्स में कि क्या आर्डिनो IoT का अनुप्रयोग है, IoT का एप्लीकेशन है, तो आपको आंसर टिक करना है जी नहीं, आर्डिनो IoT का एप्लीकेशन नहीं है। नेक्स्ट, आर्डिनो में मुख्य रूप से किस लैंग्वेज में कोडिंग करते हैं, तो आपका आंसर आएगा सी लैंग्वेज में। नेक्स्ट, आर्डिनो प्रोग्राम के दो मेन पार्ट कौन-कौन से हैं, एक होता है सेटअप, दूसरा होता है लूप। <coughs> नेक्स्ट, जो आर्डिनो प्रोग्राम होता है उसके तीन यहाँ पर पार्ट नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा लूप, ठीक है। तो आर्डिनो प्रोग्राम के दो लूप कौन कौन से हैं, मेन सेटअप और लूप। इसके अलावा जो आर्डिनो प्रोग्राम है उसके तीन मेन पार्ट कौन कौन से हैं, तो पहला होता है फंक्शन, दूसरा होता है वैल्यू जिसमें आपके वेरिएबल और कांस्टेंट आते हैं, देन इसके बाद क्या आता है स्ट्रक्चर। देन आपसे पूछ सकता है कि जो आर्डिनो सॉफ्टवेयर है वो किस लैंग्वेज में लिखा गया है, तो आपका आंसर आएगा सी और सी प्लस प्लस। और जो आर्डिनो यूनो है इसमें आपको बत्तीस के बी की फ्लैश।
कंप्लीट फ्रेज में दो वर्ड दिख रहे होंगे जो कि मेन है, इंटरनेट एंड इसके बाद थिंग्स। तो मैं आप लोगों को इंटरनेट के बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं, देन इसके बाद में हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो बेसिकली जो इंटरनेट है वो नेटवर्कों का नेटवर्क है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो इंटरनेट है वो कई सारे नेटवर्कों से मिलकर बना है। बेसिकली जो इंटरनेट है इसमें private network, public network, business network और जो गवर्नमेंट नेटवर्क हैं उनको केबल, सैटेलाइट, राउटर, गेटवे आदि के माध्यम से कनेक्ट किया गया है। तो बेसिकली जो एक नेटवर्क तैयार हुआ है जो कि जो कि ग्लोबली है उसको हम लोग इंटरनेट कहते हैं। आप लोगों को यहाँ पर एक नया टर्म मिला होगा एंड दैट इज़ नेटवर्क. अब बात ये आती है कि आपने बता दिया कि इंटरनेट क्या होता है, नेटवर्कों का नेटवर्क, बट बात ये आती है कि जो नेटवर्क है एक्चुअल में नेटवर्क होता क्या है। तो मैं आप लोगों को नेटवर्क के बारे में भी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो बेसिकली जब दो या दो से अधिक डिवाइसेस आपस में इस तरह से कनेक्ट हों कि वो आपस में कम्युनिकेशन कर सकें, यानी कि फाइल को ट्रांसफ़र और रिसीव कर सकें, कम्युनिकेशन कर सकें, तो वो क्या हो जाता है, बन जाता है नेटवर्क। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक डायग्राम ताकि आप लोगों को चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो नेटवर्क एंड यहाँ पे हम लोग ओपन कर लेते हैं इमेज। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर, तो वन मिनट, यहाँ पर देखिए जो लैपटॉप है ये, ये क्या है, सर्वर से कनेक्ट है, ये लैपटॉप इस मोबाइल से कनेक्ट है। तो आपने यहाँ पर देखा कि जो डिवाइसेस हैं वो आपस में कनेक्ट हैं, तो यहाँ पर एक नेटवर्क बन रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जब दो या दो से अधिक डिवाइस हैं, ध्यान दीजिए कम से कम दो डिवाइस होना कंपलसरी है। तो जब दो या दो से अधिक डिवाइसेस आपस में इस तरह से कनेक्ट हों कि वो आपस में डेटा को शेयर कर सकें, रिसीव कर सकें, कहने का मतलब है कम्युनिकेशन कर सकें, तो जो वो आर्किटेक्चर है वो कहलाएगा नेटवर्क। बेसिकली नेटवर्क तभी बनेगा जब ये चार कंपोनेंट होंगे, ये चार चीज़ें होंगी। बेसिकली अगर नेटवर्क बना है तो वहाँ पर सेंडर भी होगा जो कि डेटा को सेंड कर रहा होगा,
एक अन्य डिवाइस होगी जो कि उस डेटा को रिसीव कर रही होगी, तो सेंडर होगा, रिसीवर होगा। देन इसके बाद जो डिवाइसेस को कनेक्ट किया गया है वो डिवाइसेस किसी ना किसी माध्यम से कनेक्ट होंगी, चाहे वो आपका वायर्ड हो या फिर वायरलेस हो। कहने का मतलब ये है कि उन डिवाइसेस को किसी तार के माध्यम से जोड़ा गया हो या फिर किसी अदर वायरलेस टेक्नोलॉजी के थ्रू लाइक ब्लूटूथ, वाईफाई, इनके थ्रू। एंड साथ ही अब जब भी आप लोग नेटवर्क की बात करते हैं तो उसमें जब डिवाइसेस कम्युनिकेशन कर रही होती हैं तो वो कुछ रूल्स और यानी कि नियमों को फॉलो कर रही होती हैं, कुछ रूल्स को फॉलो कर रही होती हैं। तो जो रूल्स का सेट होता है उसको हम बोलते हैं प्रोटोकॉल। तो कहने का मतलब ये है कि अगर नेटवर्क बना होगा तो वहाँ पर सेंडर भी होगा, रिसीवर भी होगा, कोई ना कोई मीडियम होगा, चाहे वो वायर्ड हो या फिर वायरलेस हो, एंड वहाँ पर कोई ना कोई प्रोटोकॉल काम कर रहा होगा। ये प्रोटोकॉल एक या एक से अधिक हो सकते हैं। तो मुझे आशा है कि आपको इंटरनेट के बारे में जानकारी हो गई होगी। देन अगला टर्म आता है थिंग्स। तो थिंग्स का मतलब होता है ऑब्जेक्ट। क्या? ऑब्जेक्ट, यानी कि जो internet of things है, जो internet of things है वो थिंग्स का नेटवर्क है। यानी कि मैं आपको दिखाता हूँ पहले एक छोटी सी डेफिनेशन, देन इसके बाद आप क्लियर कर पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा गया है the internet of things describes physical object that are embedded with sensors, processing ability, software and other technologies that connect and exchange data with other devices and systems over the internet or other communication network. तो कहने का मतलब ये है कि जो IoT है ये एक कॉन्सेप्ट है, या हम बोल सकते हैं कि ये एक टेक्नोलॉजी है जिसमें जो डिवाइसेस हैं उनको इंटरनेट के साथ में कनेक्ट किया गया है एंड जो ये डिवाइसेस हैं ये अधिकतर वेब इनेबल्ड होती हैं, जिसका मतलब ये है कि एक डिवाइस अन्य डिवाइस को उस नेटवर्क में आइडेंटिफाई कर सकती है, उसके साथ में डेटा को रिसीव और ट्रांसफ़र कर सकती है, डेटा को कलेक्ट कर सकती है एंड जो वहाँ से डेटा कलेक्ट हुआ है उसको क्लाउड पर भेजकर वहाँ पर प्रोसेस किया जा सकता है। तो कम शब्दों में कहें तो जो IoT है, बेसिकली जो इसका full form internet of things होता है, ये एक कॉन्सेप्ट या टेक्नोलॉजी है जिसमें डिवाइसेस को इंटरनेट से कनेक्ट किया गया है और जो ये डिवाइसेस हैं ये डेटा को रिट्रीव और ट्रांसफ़र कर सकती हैं, यानी कि फेच और रिट्रीव कर सकती हैं, उसको कलेक्ट कर सकती हैं एंड उसको क्लाउड पर हम लोग सॉफ्टवेयर के माध्यम से प्रोसेस कर सकते हैं। बेसिकली जो ये डिवाइसेस हैं ये आपकी सेंसर या अन्य प्रकार की जो IoT डिवाइसेस हो सकती हैं। बेसिकली ये बात ये आती है कि जो ये टर्म है IoT, इसे किसके द्वारा यूज़ किया गया, किसके द्वारा क्वाइन किया गया? तो बेसिकली जो टर्म IoT, जिसका full form internet of things होता है, इसे केविन एस्टन, जो कि उस टाइम पे पी एंड जी में जॉब कर रहे थे। अब बात ये आता है कि जो पी एंड जी है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो पी एंड जी का full form Procter and Gamble, जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं पी एंड जी होता है। बेसिकली ये एक कंपनी है जहाँ पे उस टाइम पे केविन एस्टन जी जॉब कर रहे थे और इन्हीं के द्वारा इस टर्म IoT यानी कि internet of things को क्वाइन किया गया था, इसको यूज़ किया गया था। बेसिकली हम लोग इस टाइम पे प्रेजेंट टाइम में पी एंड जी को M I T auto I D centre के रूप में जानते हैं। तो सबसे पहले आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो ये टर्म है IoT, इसे किसके द्वारा क्वाइन किया गया? तो आपका आंसर आएगा केविन एस्टन के द्वारा। कब किया गया? तो 1999 में क्वाइन किया गया था। तो मुझे आशा है कि आपको IoT के बारे में जानकारी हो गई होगी। बेसिकली मैंने आप लोगों के लिए internet of things के कंप्लीट नोट्स बना दिए हैं जो कि हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में है। तो अगर आप लेना चाहें तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ मैंने आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है कि इसमें आप लोगों को PDF note, video classes, MCQs, एक लाइन वाले important point, old paper solutions, important theory question and इसके बाद जो इम्पोर्टेंट प्रोग्राम आपके IoT में है या फिर पाइथन में है, जिस, जिसका भी आप खरीदेंगे उसके PDF और वीडियोस मिलेंगे। तो अगर आप लोग चाहें तो आप IoT का पैड बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों को ये सारा मटेरियल मिलेगा उस पैड बैच में। अधिक इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग seven six zero seven four one eight eight one seven इस नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए, तो मैं आप लोगों को इसके बारे में इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आप लोग एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो अब तक की मैंने आप लोगों को IoT के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। अब बात ये आती है कि सर जब IoT आया होगा तो कोई ना कोई पहली डिवाइस होगी जिसने IoT को यूज़ किया होगा, यानी कि उसने आईओडी, IoT को फॉलो किया होगा। तो आपसे पूछ सकता है कि पहली IoT इनेबल्ड डिवाइस कौन सी थी, तो आपका आंसर आएगा एटीएम। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो एटीएम है उसको ऑपरेट करने के लिए किसी पर्टिकुलर ह्यूमन की आवश्यकता नहीं होती है, वो ऑटोमेटिकली डेटा को कैप्चर करता है जो भी, अ, यूज़र ने एंटर किया है। देन उसके बाद ऑटोमेटिकली वो क्या करता है, जो सर्वर है उसको ट्रांसफ़र कर देता है। तो आपने यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो एटीएम डिवाइस है उसको इंटरनेट से कनेक्ट किया गया है और जो एटीएम है वो ऑटोमेटिकली जो भी डेटा है उसको सर्वर के माध्यम से प्रोसेस करने के बाद वो वर्क करती है। तो जो एटीएम है वो भी एक IoT इनेबल्ड डिवाइस है।
तो अब तक की मैंने आप लोगों को IoT क्या है इसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। अब बात ये आती है कि जो IoT है इसके बेनिफिट क्या हैं, इसके एडवांटेज क्या हैं, फ़ायदे क्या हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा क्या है कि मान लीजिए आपके पास एक स्मार्ट बल्ब है। क्या है? स्मार्ट बल्ब है, जिसको हम लोग आम भाषा में बोलते हैं बल्ब, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं स्मार्ट बल्ब के बारे में। आपके पास स्मार्ट बल्ब है जिसे आप लोगों ने इंटरनेट के साथ में, यानी इंटरनेट के साथ में कनेक्ट करके रखा हुआ है और उसे आप लोग अपने मोबाइल से ऑपरेट कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है, अगर वो स्मार्ट बल्ब इंटरनेट से कनेक्ट है तो इसका मतलब ये है कि आप उस बल्ब को अपने मोबाइल से या फिर कंप्यूटर से कहीं से भी और कभी भी कंट्रोल कर सकते हैं। यानी कि उस स्मार्ट बल्ब का जो कंट्रोल है वो आपके मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में है। आप कहीं से भी कभी भी उस बल्ब को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। ऐसा क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि जो स्मार्ट बल्ब है वो इंटरनेट के माध्यम से आपका के पास जो डिवाइस है, कंप्यूटर या मोबाइल या कोई अन्य डिवाइस जिससे कनेक्ट है, उससे आप उसको कंट्रोल कर पा रहे हैं। तो जो स्मार्ट बल्ब है वो भी एक IoT का एग्जाम्पल हो जाएगा। तो सबसे पहला बेनिफिट क्या हो सकता है? तो सबसे, सबसे पहला बेनिफिट ये है कि आप कहीं से भी कभी भी IoT डिवाइस की सहायता से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नंबर दो, जो IoT है ये आपका टाइम बचाता है, यानी कि टाइम सेविंग है। फॉर एग्जांपल, आप घर से ऑफिस जा रहे थे, उस टाइम पे आपने जल्दबाजी में अपने घर का पंखा या फिर लाइट खुला छोड़ दिया और आपको बाद में याद आया, अरे मैंने तो पंखा बंद ही नहीं किया, मैंने बल्ब तो बंद ही नहीं किया। तो उस टाइम पे अगर आपके पास वो स्मार्ट फ़ैन है या फिर स्मार्ट बल्ब था और वो जो बल्ब है या फ़ैन था वो इंटरनेट के माध्यम से आपके मोबाइल से कनेक्ट था, तो उस केस में आप कहीं से भी, यानी कि आप रास्ते में थे उस टाइम पे भी आप अपने घर का फ़ैन या फिर बल्ब को ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। आपको पर्टिकुलर रास्ते से घर आकर फिर बल्ब या फ़ैन को बंद करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो इस केस में जो आपका टाइम था वो बचा, यानी कि IoT के माध्यम से आप टाइम को बचा सकते हैं। तो दूसरा एडवांटेज ये हो गया। नंबर तीन, जो IoT डिवाइसेस हैं उनकी हेल्प से जो डेटा कलेक्ट होता है उस पे आप लोग बाद में विश्लेषण कर सकते हैं, यानी कि उसका यूज़ आप लोग एनालिटिक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं।
नंबर चार, बेसिकली जो IoT है उसका यूज़ आप अपने घर की सिक्योरिटी के पर्पज़ से भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने क्या किया, अपने घर के बाहर एक कैमरा फिट कर दिया और उस स्मार्ट कैमरा को आपने अपने ऑफिस से आप उसको ऑपरेट कर रहे हैं या फिर अपने मोबाइल फ़ोन से ऑपरेट कर रहे हैं, तो उस केस में आपके घर पे कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, उसको अपने मोबाइल पे बड़ी आसानी से देख सकते हैं। तो ये कुछ एडवांटेजेस थे, कुछ बेनिफिट थे। बेसिकली ये टर्म मैंने आप लोगों को इस PDF में दे दिया है, जिसको, जिसे आप लोग आसानी से पढ़ पाएंगे। अब बात ये आती है कि दुनिया में जो भी चीज़ है अगर उसके एडवांटेज हैं तो उसके कुछ ना कुछ एडवांटेज हैं। तो सबसे पहला जो जो डिसएडवांटेज है वो है सिक्योरिटी, क्योंकि अगर कोई भी डिवाइस इंटरनेट से जुड़ती है तो उसमें सिक्योरिटी का खतरा होता है, क्योंकि आपको पता है कि जो इंटरनेट है वो सिक्योर नहीं है। तो जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है वो है सिक्योरिटी। नंबर दो, अब चूंकि जो IoT है इसने लोगों के काम को आसान कर दिया है, जिससे क्या हो रहा है, जो कंपनीज़ हैं, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज़ हैं वो रोबोट का यूज़ कर रही हैं। तो इस केस में जो जॉब्स हैं, नौकरियां हैं, उसमें भी कमी आ रही है, क्योंकि पाँच पाँच दस दस जो आदमी हैं उनका जो काम है वो अकेला रोबोट कर रहा है, तो जिससे जो जॉब्स हैं उसमें भी कमी आ रही है। तो दूसरा एडवांटेज है जॉब्स में कमी। तीसरी बात, अगर कोई चीज़ किसी ह्यूमन को, ह्यूमन के लिए फ़ायदेमंद है तो उससे क्या होता है, अगर किसी बंदे का जो काम है आसान हो जाता है तो इससे उस बंदे के अंदर आलस पनपने लगता है। तो इससे क्या हो जाता है, जो ह्यूमन है वो लेज़ी हो जाता है, क्योंकि जो उसका काम है वो पहले से कम हो गया है, जो बर्डन था पहले से कम हो गया है। तो बेसिकली मुझे आशा है कि आप लोगों को जो IoT है समझ में आया होगा कि IoT क्या है, IoT के एडवांटेज क्या हैं, IoT के डिसएडवांटेज क्या हैं। अब बात ये आती है कि जो IoT है ये काम कैसे करती है। तो सिंपली मैं आप लोगों को जो IoT का काम करने का तरीका है उसको हम लोग चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले सेंसर या फिर डिवाइसेस, इसके बाद कनेक्टिविटी, नंबर तीन डेटा प्रोसेसिंग, नंबर चार यूज़र इंटरफेस। तो सबसे पहला टर्म आता है कौन, सेंसर एंड डिवाइसेस। मैं यहाँ लिख देता हूँ, मैंने आप लोगों के लिए PDF तैयार कर दिया, बट जो PDF है वो PDF व्यूअर के साथ में कंप्रोमाइज़ नहीं कर पा रही है, यानी कि वो रिकॉर्डिंग के समय ओपन नहीं हो पा रही है, PDF व्यूअर सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो मैं आपको यहाँ पर लिख के बताता हूँ, बट जो नोट्स हैं वो प्रिपेयर हो चुके हैं। तो हमने यहाँ पर लिख दिया है सेंसर, सेंसर्स एंड जो डिवाइसेस हैं, तो क्या होगा, जो सेंसर हैं या फिर अन्य IoT डिवाइसेस हैं, सबसे पहले अपने आसपास का जो वातावरण है उससे डेटा को कलेक्ट करेगी। ठीक है, कलेक्ट करने के बाद जो डेटा कलेक्ट हुआ है उसे क्लाउड पर भेजा जाएगा, यानी कि जहां पर सॉफ्टवेयर के द्वारा उस डेटा को जो कि सेंसर व अन्य डिवाइसेस के द्वारा कलेक्ट किया गया है, इकट्ठा किया गया है, उन्हें प्रोसेस करना है। अब चूंकि जो डेटा सेंसर या फिर अन्य डिवाइसेस के द्वारा कैप्चर किया गया है, कलेक्ट किया गया है, उसको क्लाउड पर भेजने के लिए कनेक्टिविटी की आवश्यकता पड़ेगी। तो जो दूसरा टर्म है यहाँ पर वो आता है कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी। ठीक, तो सेंसर डिवाइसेस हो गया एंड दूसरा हो गया कनेक्टिविटी, कि जो सेंसर थे उन्होंने डेटा को कलेक्ट किया, कलेक्ट करने के बाद क्लाउड पर सेंड कर दिया। देन इसके बाद क्या होगा, जो डेटा कलेक्ट हुआ था सेंसर के द्वारा क्लाउड पर भेजा गया था, अब उसको प्रोसेस किया जाएगा। यानी कि अब क्या होगा, अब होगी डेटा की प्रोसेसिंग। क्या होगी, वन मिनट, डेटा प्रोसेसिंग। ठीक, तो जो डेटा सेंसर या अन्य डिवाइसेस के द्वारा कलेक्ट किया गया था, कलेक्ट करने के बाद उसे क्लाउड पर भेजा जाएगा, जहां पे सॉफ्टवेयर के द्वारा उस डेटा को प्रोसेस किया जाएगा। प्रोसेस करने के बाद जो रिजल्ट आएगा, जो परिणाम आएगा, उसे यूज़र को दिखाया जाएगा। तो जो चौथा पॉइंट है वो है यूज़र इंटरफेस। तो ये बेसिकली जो IoT है ये इन्हीं चार चीज़ों के बेसिस पे वर्क करती है। तो यहाँ पर आ जाएगा यूज़र इंटरफेस। सबसे पहले क्या होगा, सेंसर या डिवाइसेस के द्वारा जो उनके आसपास का एनवायरनमेंट है, वातावरण है, उससे डेटा को कलेक्ट किया जाएगा। कलेक्ट करने के बाद उसे क्लाउड पर भेजा जाएगा, जहां पे सॉफ्टवेयर के द्वारा उस डेटा को प्रोसेस किया जाएगा। प्रोसेस करने के बाद जो रिजल्ट आएगा उसे यूज़र के यूज़र को दिखाया जाएगा। तो यहाँ पर पहला हो जाएगा sensor devices, connectivity, data processing और यूज़र इंटरफेस। अब बात ये आती है कि आपने समझ लिया कि जो IoT है वो काम कैसे करती है। अब बात ये आती है कि IoT के एप्लीकेशंस क्या हैं, यानी कि जो IoT हैं इनका यूज़ हम लोग कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं या इनके कौन-कौन से अनुप्रयोग हैं। तो सबसे पहला आता है स्मार्ट हाउस। क्या? स्मार्ट हाउस। अगर आपके घर में जो भी अप्लायंसेस हैं वो इंटरनेट से कनेक्ट हैं, फॉर एग्जांपल जो आपके घर के दरवाजे हैं या फिर लाइट्स हैं या आपका एसी है, रेफ्रिजरेटर है, अगर ये इंटरनेट से कनेक्ट है जिसे आप लोग कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं तो वो कहलाएगा स्मार्ट हाउस। क्योंकि जो अप्लायंसेस हैं वो इंटरनेट के माध्यम से आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो स्मार्ट हाउस हो गया। देन इसके बाद जो IoT है इसका यूज़ एग्रीकल्चर यानी कि कृषि के क्षेत्र में भी हो रहा है। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा एग्रीकल्चर, ओके, यानी कि कृषि। जैसे कि जो मिट्टी है उसकी जो बोल सकते हैं कि उसके जो गुण हैं, यानी कि उसमें नमी कितनी है, उसमें अम्लता कितनी है, उसमें कौन-कौन से पोषक तत्व हैं, वह जो अन्य जानकारी है वो आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो जो IoT है इसका यूज़ एग्रीकल्चर की फील्ड में भी हो रहा है। देन इसके बाद IoT का यूज़ आप ट्रैफिक मॉनिटरिंग में कर सकते हैं। ट्रैफिक मॉनिटर मॉनिटरिंग यानी कि ट्रैफिक की निगरानी के लिए। तो यहाँ पर आ जाएगा मॉनिटरिंग, स्पेलिंग में आप ध्यान दीजिएगा मॉनिटरिंग, ठीक। तो ट्रैफिक मॉनिटरिंग हो गया। एंड इसके बाद आपके हो गया फिटनेस बैंड हो गया या वाटर सप्लाई हो गया, स्मार्ट व्हीकल्स हो गया। तो ये सभी के सभी IoT एप्लीकेशंस हैं जिसके बारे में हम लोग अगली वीडियो में चर्चा करेंगे। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस आप मिस ना कर सकें। अगर आप लोगों को IoT की कंप्लीट क्लासेस PDF notes चाहिए तो उसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर seven six zero seven four one double eight one
दिया गया है interfacing light emitting diode blinking LED, यानी कि अगर आपको आर्डिनो बोर्ड के साथ में एलईडी को इंटरफेस करना है तो आप कैसे करेंगे, इसका एक प्रैक्टिकल दिया गया है जिसमें आपको एलईडी को ब्लिंक करना है, यानी कि एलईडी को ऑन ऑफ ऑन ऑफ करना है पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में। तो मैंने आप लोगों को जो इसका सोल्यूशन है वो प्रोवाइड कर दिया है आपको इस PDF में, जो कि 4.2 बिल्डिंग IoT एप्लीकेशन के नाम से है। यहीं पे आप लोगों को पेज नंबर 2 पे मिलेगा एग्जाम्पल ब्लिंक एलईडी का। Turns on LED on for 1 second then off for 1 second repeatedly. मतलब क्या है कि आपको एक प्रोग्राम क्रिएट करना है, एक प्रोजेक्ट क्रिएट करना है जिसमें जो एलईडी है वो एक सेकेंड के लिए ग्लो होगी, फिर एक सेकेंड के लिए ऑफ होगी, ग्लो होगी, ऑफ होगी, और यहाँ पर एक एक सेकेंड का टाइम ड्यूरेशन रहेगा। तो आप इस प्रैक्टिकल को कैसे करेंगे, मैं आप लोगों को सबसे पहले बताऊंगा थ्योरी के माध्यम से, देन इसी वीडियो में आप लोगों के साथ में प्रैक्टिकल डिस्कस करूंगा कि आपको कैसे एक्चुअल में क्रिएट करना है फिजिकली रूप से। अगर आपको इस प्रैक्टिकल को करना है तो उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट है हार्डवेयर की। तो सबसे पहले आपके पास आर्डिनो बोर्ड होना चाहिए और साथ ही आपके पास एक एलईडी होनी चाहिए, 220 ओम का रजिस्टर होना चाहिए,
और एक ब्रेडबोर्ड होना चाहिए। जो ये तीनों हैं ये आपके लिए ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहें तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं या बिना इनके यूज़ के भी हो जाएगा। और आप लोगों को यहाँ पर सर्किट डायग्राम दिया गया है। करना क्या है, आपको जो आर्डिनो बोर्ड है उसके साथ में एलईडी को कनेक्ट करना है कुछ इस टाइप से। अब फॉर एग्जांपल हमने क्या किया, जो हमारे पास एलईडी है उसे हमने डिजिटल पिन नंबर 13 से कनेक्ट कर दिया है और जो उसका नेगेटिव सिरा है, नेगेटिव पॉइंट है, उसे हमने ग्राउंड के साथ में कनेक्ट कर दिया है। ठीक है, अब आपको पता होना चाहिए कि जो ये आपकी एलईडी होती है, ठीक है, जो एलईडी होती है इसमें दो टर्मिनल होते हैं, दो टांगे होती हैं, एक होती है पॉजिटिव और एक होती है नेगेटिव। अगर जो एलईडी आपके पास होगी, हो सकता है कि उसमें जो उसकी लेग हों, जो उसके टर्मिनल हों, कुछ इस टाइप से ना हो, दोनों सीधे हों, तो उसमें आप पहचान कैसे करेंगे कौन सा पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव है। तो इसके लिए बिल्कुल सिंपल तरीका है कि अगर टर्मिनल बड़ा होगा तो वो होगा प्लस, अगर छोटा होगा तो वो होगा माइनस। अगर आपकी एलईडी कुछ इस टाइप से है जिसमें जो टर्मिनल हैं वो थोड़ा सा टेढ़े मेढ़े हैं, तो जो टेढ़ा मेढ़ा वाला है वो कहलाएगा पॉजिटिव और जो सीधा है वो कहलाएगा नेगेटिव। तो आपको मैंने तरीके बता दिए हैं कि आप कैसे चेक कर पाएंगे कि कौन सा पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव है। ठीक है, तो आपने क्या आपने क्या करना है, जो इसका पॉजिटिव सिरा है, जो वन मिनट, हाँ, जो इसका पॉजिटिव सिरा है एलईडी का, वो आपको इस ब्रेडबोर्ड में कहीं पर भी लगा देना है। अब आपको पता ही होगा कि जो ये पिन्स होती हैं, ये पिन आपस में कनेक्ट होती हैं कुछ इस टाइप से, और जो ये वाली पिन्स हैं ये आपस में कुछ इस टाइप से कनेक्ट होती हैं। वन मिनट, कंट्रोल जेड, हाँ, ये कुछ इस टाइप से कनेक्ट होती हैं। ठीक है, ये वाली इनसे कनेक्ट होंगी, उसी प्रकार से ये वाली आपस में कुछ इस टाइप से कनेक्ट हैं, और ये वाली पिन जो है सारी इस प्रकार से कनेक्ट हैं, और ये वाली इस टाइप से कनेक्ट होती हैं। तो आपने क्या किया, जो बल्ब का सिरा था वो आपने इस पॉइंट में लगा दिया। अब चूंकि जो ये पूरा पॉइंट है वो आपस में कनेक्ट हुए हैं, तो आपने क्या किया, इसी, इस पिन से, इस पोर्ट से, इस होल से आपने क्या किया, एक रजिस्टर लगा दिया जो कि 220 ओम का है। कितना है, 220 ओम का है। ठीक है, आपने लगा दिया। लगाने के बाद जो इस रजिस्टर का एक सिरा है उससे आपने जो पॉजिटिव है उसको कनेक्ट कर दिया और इस वायर को आपने, इस जंपर वायर को पिन नंबर 13 से कनेक्ट कर दिया एग्जाम्पल के तौर पर। वहीं जो इसका सेकंड सिरा है जो कि नेगेटिव है उसे आपने ब्लैक कलर के वायर से, जो जी एन डी जहाँ पर लिखा होता है, उससे आपने कनेक्ट कर दिया है। तो इस केस में क्या होगा, जो ये आपका सर्किट है वो कंप्लीट हो गया है। मैं आपको भी एग्जांपल दूंगा प्रैक्टिकली तो आपको समझ में आ जाएगा। देन इसके बाद आपने क्या किया, जो कोड है वो आपको लिखना होगा, जो कि इस टाइप से है। आपको पता ही होगा कि जो आर्डिनो प्रोग्राम है वो दो पार्ट में होता है, एक होता है सेटअप फंक्शन के अंदर, एक होता है लूप फंक्शन के अंदर। जो पहला पार्ट है, जो सेटअप का पार्ट है, उसके स्टेटमेंट सिर्फ और सिर्फ एक बार एग्जीक्यूट होते हैं, जबकि जो लूप के अंदर के स्टेटमेंट होते हैं वो बार-बार रिपीट होते हैं जब तक कि उस बोर्ड में करंट मिलती रहेगी या फिर आप उसको ऑफ नहीं करेंगे पर्टिकुलर कंडीशन तक। ठीक है, तो हमने क्या किया है, इस सेटअप फंक्शन के अंदर जो पिन नंबर है उसको डिफाइन कर दिया है। मैं इसको भी करता हूँ होल्ड। पहले हम क्या करते हैं, जो आपकी डिवाइस है आर्डिनो डिवाइस, उसको आपको कैसे कनेक्ट करना है इसके बारे में आपसे चर्चा कर लेते हैं। तो मैंने, मैं ओपन कर लेता हूँ अपना मोबाइल का कैमरा ताकि मैं आपको प्रॉपर तरीके से दिख। तो साथियों, इस प्रैक्टिकल को करने के लिए जो भी हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट है वो हमारे पास है, जैसे कि ब्रेडबोर्ड, एलईडी, 220 ओम का रजिस्टर, दो जंपर वायर और यहाँ पर आर्डिनो ऊनो। तो करना क्या है कि जो एलईडी है इसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक आपको दिख रहा होगा बड़ा और एक दिख रहा होगा छोटा। तो जो बड़ा वाला है ये होता है पॉजिटिव और जो छोटा वाला है ये होता है नेगेटिव। तो ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। तो करना क्या है आपको, सिंपली जो ब्रेडबोर्ड है इसमें इसे आपको इस टाइप से इसे इन जो आपके पिन्स होते हैं जहाँ पे जो स्लॉट होते हैं इसमें आपको पिन कर देना है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो हमने क्या किया है, इसमें और इसमें कनेक्ट कर दिया है। ठीक है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि हमने कैसे कनेक्शन किया है। देन इसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि आपने कौन सा जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव की पिन कौन सी है और नेगेटिव की कौन सी है। तो हमने जो 17 नंबर है इस पर रखा है पॉजिटिव और जो 15 है इस पर हमने कर लिया है नेगेटिव। ठीक है, थोड़ा इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। ठीक है, इतना करने के बाद आपके यहाँ पर नंबर दिख रहा होगा कि जो पॉजिटिव है 17 पे है और नेगेटिव 15 पे है। इतना करने के बाद जो आपके पास रजिस्टर है इसे आपको पॉजिटिव से यहाँ पर इसको कुछ इस टाइप से जो 17 नंबर पिन है जहाँ हमने कनेक्ट किया है इसमें आपको करना है कुछ इस प्रकार से। इसको करने के बाद इसको मोड़ देना है और इसे आपको किसी दूसरे सिरे पर इसका जो सेकंड सिरा है उसे आपको कुछ इस टाइप से यहाँ पर लगा देना है। तो हमने यहाँ पर लगा दिया है। लगाने के बाद क्या करना है, आपको लेना है जंपर वायर, कौन सा, रेड कलर का, क्योंकि जो रेड कलर का होता है वो दिखाता है पॉजिटिव को। तो हमने यहाँ पर इसमें आप इन वाले में इसमें आप किसी पर भी इसको पिन कर सकते हैं। ये होता है मेल हेड, तो हमने इसको यहाँ पर इस प्रकार से लगा दिया। ठीक है, लगाने के बाद जो ये आपका ब्लैक कलर का वायर है जो कि ग्राउंड को डिनोट करता है, इसे आपको जो ये पिन, जो ये एलईडी थी, जो इसका नेगेटिव सिरा था जो कि हमने 15 पे कनेक्ट किया था, ये आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस टाइप से कनेक्ट कर देना है। तो जो ये आपका सर्किट था ब्रेडबोर्ड वाला वो प्रिपेयर हो चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
देन जो ये आपके दो वायर यहाँ से निकले हुए हैं, जो कि एक है ग्राउंड और एक है पॉजिटिव, तो इसे आपको क्या करना है, जो ये ब्लैक वाला है इसे आपको अपने आर्डिनो में जहाँ पर भी जी एन डी लिखा हुआ है वहाँ पर आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा तो ये वाइट कलर में लिखा ना जी एन डी, हम क्या करते हैं इसको यहीं पर कनेक्ट कर देते हैं। तो हमने इसको ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद आपको इस एलईडी को जिस भी डिजिटल पिन से कनेक्ट करना है आप उस पर कनेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमने इसे पिन नंबर जो एट है उससे कनेक्ट कर दिया है। तो इस केस में जब मैं फंक्शन का यूज़ करूँगा तो मैं वहाँ पर पिन नंबर एट का यूज़ करूँगा। तो जो ये आपका सर्किट है ये कम्प्लीटली प्रिपेयर हो चुका है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बारी है टेस्टिंग की। तो करना क्या होगा, जो ये सिरा है इसे आपको सिंपली अपने कंप्यूटर या लैपटॉप से यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट कर देना है। जब आप अपने सर्किट को, जो आपका आर्डिनो बोर्ड था उसे आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप से कनेक्ट कर देंगे तो कनेक्ट करने के बाद आपको फाइल पे क्लिक करना है, मिलेगा ऑप्शन एग्जाम्पल्स का, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए एंड यहाँ मिलेगा ऑप्शन बेसिक्स का, और आप लोगों को यहाँ पर जो ब्लिंक वाला है इसको इंपोर्ट कर लेना है। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया है। तो जो ब्लिंक वाला प्रोग्राम है, प्रैक्टिकल है, वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो चुका है, कोड ओपन हो चुका है। तो सिंपली आप लोगों को यहाँ पर कुछ चेंजेस करने होंगे। जैसा कि आपको पता ही होगा कि जो आर्डिनो का प्रोग्राम है वो दो पार्ट में होता है, सेटअप और लूप। तो हमें क्या करना है, जो यहाँ से फर्जी का कंटेंट है वो मैं रिमूव कर देता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। तो जो ये है इसका यहाँ पर कोई काम नहीं है तो इसको हमने रिमूव कर दिया है। रिमूव करने के बाद जो ये कमेंट है इसको भी यहाँ से रिमूव कर देते हैं, इसका भी यूज़ यहाँ पर नहीं है, इसको भी यहाँ से रिमूव कर देते हैं, ठीक है, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। अब चूँकि हमने अपने जो आर जो कनेक्शन क्रिएट किया है उसमें हमने पिन को, जो हमारा प्लस था उसको हमने डिजिटल पिन नंबर एट से कनेक्ट किया है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे एट कॉमा आउटपुट कि भैया जो पिन नंबर एट है मुझे उसे आउटपुट की तरह यूज़ करना है, वहाँ पर आउटपुट आपको शो करना है। देन आते हैं हम लोग यहाँ पर लूप के अंदर। यहाँ पर हमने कहा डिजिटल राइट से कि जो पिन नंबर एट है ना उसको आप हाई करिए, तो एट कॉमा हाई, इससे क्या होगा, जो ये फंक्शन है ये पिन नंबर एट पे पाँच वोल्ट का हाई सिग्नल सेंड करेगा। देन इसके बाद चूँकि क्वेश्चन में कहा गया था कि आपको एक सेकेंड का डिले करना है ग्लो करने के बाद और उसे एक सेकेंड के बाद में लो करना है। मतलब क्या है, मतलब ये है कि एक सेकंड तक की उसको जलाकर रखना है और एक सेकंड तक की उसको बुझाकर रखना है। तो हमने क्या किया, यहाँ से पाँच वोल्ट का सिग्नल पास करवाने के बाद एक सेकंड का हमने डिले कर दिया, ठीक है। डिले करने के बाद हमने बोला कि आपको फिर से जो पिन नंबर एट है ना उसको लो करना है, यानी कि उसमें जीरो वोल्ट का सिग्नल सेंड करना है। तो इस केस में अब चूंकि पिन नंबर एट पे करंट नहीं जाएगा तो जो आपकी एलईडी है वो बुझ जाएगी, वो ऑफ हो जाएगी। और इसके बाद हमने एक सेकंड का डिले कर दिया है। तो इस केस में क्या होगा, एक सेकंड के लिए जलेगी, फिर उसके बाद एक सेकंड के लिए ऑफ हो जाएगी, फिर जलेगी एक सेकंड के लिए, फिर ऑफ हो जाएगी। देन करना क्या है आप लोगों को, जो ये आपका प्रोग्राम है वो कंप्लीट हो चुका है। आपको जाना है स्केच में, मिलेगा यहाँ पे आपको, सॉरी जाना है आपको टूल्स में, यहाँ मिलेगा ऑप्शन बोर्ड का। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर आर्डिनो यूनो जो भी आपका बोर्ड है उसको सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद टूल्स में जाना है, मिलेगा ऑप्शन पोर्ट का। तो ध्यान दीजिए, अगर आपने अपने आर्डिनो बोर्ड को सही तरीके से अपने कंप्यूटर में कनेक्ट किया होगा तो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा कॉम थ्री या फिर यहाँ पर अदर कोई पोर्ट दिख सकता है जिसमें आपने कनेक्ट किया होगा, जिसके लिए आपके कंप्यूटर ने अलाउ किया होगा। तो हमारे केस में यहाँ पर कॉम थ्री से जो आर्डिनो यूनो है वो कनेक्ट हो चुका है। अब क्या करना है, स्केच पे जाना है और आपको यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करते ही क्या होगा, जो कोड है पहले उसको वेरीफाई किया जाएगा, फिर उसको कंपाइल किया जाएगा, देन इसके बाद आपके आर्डिनो बोर्ड पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो कोड है वो प्रॉपर तरीके से कंपाइल हो चुका है और एग्जीक्यूट हो चुका है, यानी कि जो आर्डिनो बोर्ड है वहाँ पर अपलोड हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो के माध्यम से कि क्या प्रॉपर तरीके से हमारा जो प्रोग्राम है, प्रैक्टिकल है, वो सही है। आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा वीडियो में कि जो एलईडी है वो एक सेकेंड के लिए ग्लो हो रही है और एक सेकेंड के लिए ऑफ हो रही है। जो आपका एलईडी थी वो एट नंबर से कनेक्ट थी, आपको मैंने दिखाया था जब सर्किट क्रिएट किया था, और इसे हमने यहाँ पर यूएसबी पोर्ट के थ्रू कनेक्ट किया हुआ है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि भैया मुझे एलईडी को तीन सेकेंड के लिए जलाना है और एक सेकेंड के लिए ऑफ करना है, तो ये कैसे होगा? तो सिंपली आप लोगों को आपके प्रोग्राम में एक छोटा सा चेंजमेंट करना होगा। चेंजमेंट क्या करना है कि जहाँ पर आप लोगों ने हाई किया है उसी के नीचे आप लोगों को डिले में तीन हज़ार मिली सेकेंड पास करने होंगे अगर आपको तीन सेकेंड का वेट करना है। अगर दस सेकेंड का डिले करना है तो आपको यहाँ पर दस सेकेंड लिखने, दस हज़ार मिली सेकेंड पास करना होगा। तो हमने कर दिया है तीन हज़ार सेकेंड। स्केच पे जाएंगे और अपलोड पे क्लिक कर देंगे तो जो आपका कोड है वेरीफाई होगा, कंपाइल होगा और कंपाइल होने के बाद यहाँ पर अपलोड होगा। तो जो आपका कोड है वो आर्डिनो पे अपलोड हो रहा है और आपको दिख रहा होगा कि जो एलईडी है अब वो तीन सेकेंड के लिए जल रही है और एक सेकेंड के लिए ऑफ हो रही है। तीन सेकेंड, एक सेकेंड, तीन सेकेंड, एक सेकेंड। अगर आप चाहते हैं कि जो एलईडी है वो एक सेकेंड के लिए ग्लो करे और पाँच सेकेंड के लिए ऑफ रहे, तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर चेंजेस करने होंगे कि भैया जहाँ पर तीन हज़ार है यहाँ पे आपको करना होगा एक हज़ार। क्यों? क्योंकि आपको एक सेकेंड के लिए जलानी है और पाँच सेकेंड के लिए ऑफ करना है, तो आपको लिखना होगा पाँच हज़ार। जाएंगे स्केच पे और इसको अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद आप देखेंगे कि जो कोड है वो आपके आर्डिनो में कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये पाँच सेकंड के लिए ऑफ हो रहा है और एक सेकंड के लिए ब्लिंक कर रहा है। तो आप इस टाइप से जो ब्लिंकिंग का प्रोग्राम है वो क्रिएट कर सकते हैं। मैंने अपने एंड से पूरा प्रयास किया है कि आपको समझ में आ जाए, आप इसको आसानी से घर पे डिजाइन कर सकें। ठीक है, जो कनेक्शन है ये मैं आपको दिखा चुका हूँ कि जो ये रेड, रेड वायर है ये कनेक्ट है एट पिन नंबर से, और ये
सिर्फ पहला फुल फॉर्म आता है आर एफ आई डी। तो आर एफ आई डी का full form radio frequency identification होता है। नेक्स्ट एल डी आर यानी कि light dependent register. Next D D S data distribution service. Next X M P P यानी कि extensible messaging presence protocol. Next A M Q P, तो ए एम क्यू पी का full form advanced message queuing protocol होता है। बेसिकली आपके एग्जाम के पर्पज से M Q T T, A M Q P, C O A P ये तीनों ही प्रोटोकॉल काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आने की पूरे उम्मीद है, तो आप लोग इनके बारे में अधिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर लीजिए। नेक्स्ट, तो ए एम क्यू पी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडवांस्ड मैसेज क्यूइंग प्रोटोकॉल, जो कि एक एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। इसके अलावा एच टी टी पी और एफ टी पी भी एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल होते हैं। नेक्स्ट एल सी डी, तो एल सी डी का full form liquid crystal display होता है। नेक्स्ट एस सी टी पी, तो एस सी टी पी का full form stream control transmission protocol होता है। बेसिकली एस सी टी पी एक कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है और ये ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करता है। बेसिकली इसके अलावा एस सी टी पी के अलावा एक टी सी पी होता है जिसका full form transmission control protocol होता है। ये भी कनेक्शन ओरिएंटेड होता है और ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करता है। जबकि एक होता है यू डी पी यानी कि यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल। बेसिकली जो यू डी पी है ये कनेक्शन लेस है। ध्यान दीजिए, एस सी टी पी और टी सी पी ये दोनों कनेक्शन ओरिएंटेड हैं, जबकि यू डी पी कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है। और ये तीनों ही प्रोटोकॉल S C T P, T C P और यू डी पी, ये तीनों ही प्रोटोकॉल ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करते हैं। नेक्स्ट डब्ल्यू एस एन यानी कि wireless sensor network. Next H M T P.
तो HMTP के तीन फुल फॉर्म होते हैं। पहला फुल फॉर्म है hyper mail transfer protocol, next है high frequency mail transfer protocol, next है होस्ट मल्टीकास्ट ट्री प्रोटोकॉल। तो ये तीनों ही फुल फॉर्म HMTP के होते हैं। आपके एग्जाम में जो भी ऑप्शन दिया गया हो आप उसको टिक करिएगा। नेक्स्ट NFC यानी कि near field communication, GPIO general purpose input output, next PLC यानी कि power line communication, next MQTT। तो MQTT के दो फुल फॉर्म होते हैं, जो लेटेस्ट वाला फुल फॉर्म है and that is MQ telemetry transport, but जो MQ है इसका फुल फॉर्म होता है मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट। तो बेसिकली जो MQTT है ये एक प्रोटोकॉल होता है। आपसे पूछता है कि क्या HTTP MQTT से लाइट वेट है, तो आपको टिक करना है फॉल्स, क्योंकि MQTT लाइट होता है HTTP से, ना कि HTTP light होता है MQTT से। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब यह है सिंपल सी भाषा में कि MQTT HTTP से लाइट वेट है। आपसे पूछता है कि क्या MQTT सिक्योरिटी को सपोर्ट करता है, तो आपको आंसर टिक करना है जी हाँ, MQTT सिक्योरिटी को सपोर्ट करता है। नेक्स्ट COAP, तो COAP का full form constrained application protocol है। नेक्स्ट WOW, तो WOW का full form world object web होता है। जैसे आपने पढ़ा होगा WWW यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब, तो उसी प्रकार से यहाँ पर क्या रहता है ऑब्जेक्ट। एक होता है WWWW यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला आता है API यानी कि application programming interface. Next IETF, तो internet engineering task force. Next WOT यानी कि web of things. Next BLE यानी कि Bluetooth low energy. Next LPWAN यानी कि लो पावर वैन, और वैन का full form wide area network होता है। एक आपने सुना होगा मैन यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, एक आपने पढ़ा होगा लैन यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क, एक होता है पैन यानी कि पर्सनल एरिया नेटवर्क, एक होता है सैन यानी कि स्टोरेज एरिया नेटवर्क, कैन यानी कि कैंपस एरिया नेटवर्क। तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप के नेटवर्क होते हैं। नेक्स्ट आईपीसेक, तो आईपीसेक का फुल फॉर्म आईपी सिक्योरिटी होता है। बेसिकली जो आईपी है इसका फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है और इसके सबसे ज़्यादा पॉपुलर दो वर्जन हैं, पहला है IPv4 और दूसरा है I P V six. तो I P V four का फुल फॉर्म, सॉरी, जो I P V four है ये थर्टी टू बिट लंबा होता है, जबकि जो I P V six है ये एक सौ अट्ठाईस बिट लंबा होता है। I P address को ही हम लोग लॉजिकल एड्रेस भी कहते हैं। इसके अलावा जो मैक एड्रेस है, जो मैक एड्रेस है इसको हम लोग फिजिकल एड्रेस या फिर हार्डवेयर एड्रेस भी कहते हैं। बेसिकली ये 48 बिट का होता है। नेक्स्ट I D E, तो I D E का full form integrated development environment होता है। डब्ल्यू पी ए यानी कि वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस, सी जी आई यानी कि common gateway interface. Next S S H तो सिक्योर सेल या फिर secure socket cell. Next basically आपसे पूछता है कि जो एस एस एच है ये किस लेयर पे काम करता है, तो आपको आंसर टिक करना है कि S S H application layer protocol है। एक होता है एस एस एल, तो एस एस एल का full form secure socket layer होता है। आपसे पूछता है फिल इन द ब्लैंक्स में कि क्या एस एस एल को नेट, सॉरी, आपसे पूछेगा कि एस एस एल को किसके द्वारा डेवलप किया गया है, तो आपको आंसर टिक करना है नेटस्केप। बेसिकली जो एस एस एल है ये ट्रांसपोर्ट लेयर की सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट आई ए एन ए यानी कि internet assigned numbers authority. Next D H C P यानी कि dynamic host configuration protocol. Next V N C यानी कि virtual network computing. Next L T E यानी कि long term evolution. Next S P I यानी कि serial peripheral interface. Next I I C जिसको हम बोलते हैं आई टू सी, और ये एक इम्पॉर्टेंट फुल फॉर्म है, तो आई आई सी का full form inter integrated circuit होता है। नेक्स्ट I P यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल। नेक्स्ट मैक यानी कि मीडिया एक्सेस कंट्रोल। एक बात ध्यान रख लीजिए कि जो आपका एच टी टी पी है इसका full form hyper text transfer protocol होता है, जो कि टी सी पी का पोर्ट नंबर 80 यूज़ करता है। एक होता है एफ टी पी यानी कि फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जो कि टी सी पी का पोर्ट 20 और 21 यूज़ करता है। बेसिकली आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि जो T C P I P model है, जो T C P I P model है जिसका full form transmission control protocol internet protocol होता है, इसमें कितनी लेयर होती हैं, तो आपको आंसर टिक करना है 4। इसमें कितनी लेयर होती हैं, तो इसमें 4 लेयर होती हैं। अगर आपके ऑप्शन में 4 नहीं दिया गया है तो आप लोग 5 को टिक कर सकते हैं। एक होता है ओ एस आई मॉडल जिसका full form open system interconnection होता है। बेसिकली इसमें 7 लेयर होती हैं और H T T P, F T P ये दोनों ही प्रोटोकॉल आपके एप्लीकेशन लेयर पे काम करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म थे। मुझे आशा है कि आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेसिकली मैं आप लोगों को अब तक की 75 प्लस एम सी क्यूज़ की वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूँ, जो कि IoT यानी कि m4-r5 से संबंधित हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
एग्ज़ाम देने आने से पहले आप लोग उन वीडियोस को जरूर देखिए। और साथ ही जल्द ही एक से दो दिन में आपको हंड्रेड प्लस इम्पॉर्टेंट की हंड्रेड प्लस इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स की वीडियो मिलने वाली है, जिससे आपको पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में हेल्प मिलेगी। तो आप लोग इस वीडियो को मिस ना करिएगा। वीडियो अपलोड होते ही मैं आप लोगों को इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। So guys, best
control protocol, internet protocol. Basically यह एक इंटरनेट प्रोटोकॉल सूट है। सूट का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपका जो एम एस ऑफिस है ये भी आपका एक सूट है। क्या है? सूट है। क्यों? क्योंकि इसके अंतर्गत कई सारे अलग-अलग सॉफ्टवेयर हैं, जैसा कि आपका हो गया M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, M S Access. तो जो एम एस ऑफिस है ये एक सूट है क्योंकि इसके अंतर्गत कई सारे अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स आते हैं। तो इसी प्रकार से जो आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल सूट है इसके अंतर्गत आपके ये जो दो मेन प्रोटोकॉल हैं टी सी पी और I P, ये आपके दो प्रोटोकॉल आते हैं। ठीक है, तो जो T C P I P model है वो ये डिस्क्राइब करता है कि नेटवर्क पर कंप्यूटर कम्युनिकेशन कैसे करेगा, डेटा को कैसे ट्रांस डेटा कैसे ट्रांसमिट होगा। तो जो आपका T C P I P original model है उसमें आपकी चार लेयर होती हैं। पहली लेयर है नेटवर्क एक्सेस लेयर, दूसरी लेयर होती है इंटरनेट लेयर, तीसरी लेयर है ट्रांसपोर्ट लेयर और चौथी है एप्लीकेशन लेयर। ठीक है, तो जो आपका चार लेयर है वो आपकी होती है T C P I P original model में। ठीक है, अच्छा मैं आपको क्या करता हूँ, मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। जब भी दो डिवाइसेस इंटरनेट के माध्यम से आपस में कम्युनिकेट करती हैं, डेटा को सेंड और रिसीव करती हैं, तो उस केस में जो कम्युनिकेशन है ये कई पार्ट्स में होता है। तो जो पार्ट्स हैं इनको हम बोलते हैं लेयर। तो जो आपका T C P I P model है उसमें आपकी चार लेयर होती हैं। ठीक है, यानी जिसमें फेज़ है उनको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है कि कम्युनिकेशन कैसे होता होगा। तो जो आपकी लेयर्स हैं इन लेयर्स का अपना अलग-अलग काम होता है, अलग-अलग लेयर पर अलग-अलग प्रोटोकॉल वर्क करते हैं। ठीक है, तो जो आपका T C P I P update model है इसमें आपकी पांच लेयर होती हैं। पहली लेयर है फिजिकल लेयर, दूसरी है डेटा लिंक लेयर, तीसरी है नेटवर्क लेयर, चौथी है ट्रांसपोर्ट लेयर और पांचवी है एप्लीकेशन लेयर। तो जो आपका T C P I P update model है उसमें आपकी पांच लेयर हैं, जबकि जो आपका T C P I P original model है उसमें आपकी चार लेयर है। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो T C P I P model है उसमें कितनी लेयर होती हैं और आपको ऑप्शन में चार नहीं मिलता है, तो उस केस में आपको, आपको पाँच टिक करना है। ठीक है, चलिए, तो ये आपका था T C P I P model. Then इसके बाद मैंने आपसे कह ही दिया है कि जो लेयर्स होती हैं उस पर कुछ प्रोटोकॉल वर्क करते हैं जो उस लेयर से संबंधित कार्य को अंजाम देते हैं। तो T C P I P model के कारण ही अलग-अलग नेटवर्क पर कंप्यूटर के बीच में कम्युनिकेशन संभव है। T C P I P model को इंटरनेट रेफरेंस मॉडल भी कहते हैं। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो T C P I P model है उसे हम किस नाम से जानते हैं, तो आपका आंसर आएगा इंटरनेट रेफरेंस मॉडल। और जो आपका T C P I P model है ये क्लाइंट सर्वर पर काम करता है। तो ये आपका था T C P I P model.
देन इसके बाद जो आपकी T C P I P model है जिसमें लेयर्स हैं, हर एक लेयर का हम लोग काम करने का तरीका समझेंगे कि जो लेयर्स हैं इनका काम क्या है और इन लेयर्स पर कौन-कौन से प्रोटोकॉल वर्क करते हैं। तो जो पहली लेयर है, पहली लेयर है नेटवर्क एक्सेस लेयर। तो जो नेटवर्क एक्सेस लेयर है इसे हम लोग नेटवर्क इंटरफेस लेयर या फिर डेटा लिंक लेयर भी कहते हैं। यह सबसे नीची लेयर होती है। यह लेयर यह डिस्क्राइब करती है कि नेटवर्क पर डेटा किस तरह से सेंड होगा, कौन सा ट्रांसमिशन मीडियम प्रयोग होगा, कि जो आपका ट्रांसमिशन मीडियम है वो वायर्ड है या फिर वायरलेस है, ठीक है। तो ये सब काम कौन देखता है, ये काम देखता है नेटवर्क एक्सेस लेयर। और जो आपका हार्डवेयर एड्रेसिंग होती है इसे भी यही लेयर मैनेज करती है। यहाँ पर बात किसकी आई है, हार्डवेयर एड्रेस की, यानी कि बात किसकी हो रही है, मैक एड्रेस की, क्योंकि हम लोग मैक एड्रेस को ही फिजिकल एड्रेस या फिर हार्डवेयर एड्रेस बोलते हैं, जबकि जो आपका आईपी एड्रेस होता है इसे हम लोग लॉजिकल एड्रेस कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो आपकी नेटवर्क एक्सेस लेयर होती है इसका मेन काम क्या है कि डेटा किस तरह से नेटवर्क पर सेंड होगा और जो ट्रांसमिशन है, ट्रांसमिशन के लिए कौन सा मीडियम यूज़ होगा, वायर्ड या फिर वायरलेस, और साथ ही साथ हार्डवेयर, हार्डवेयर की जो एड्रेसिंग होती है उसको भी मैनेज करने का काम इसी लेयर का होता है। देन इसके बाद आपका आता है इंटरनेट लेयर। तो इससे हम लोग नेटवर्क लेयर भी कहते हैं। इंटरनेट लेयर को हम लोग नेटवर्क लेयर भी कहते हैं। इसका मुख्य कार्य नेटवर्क पर डेटा के रूट को हैंडल करना है, ठीक है, जिससे डेटा पैकेट सही डेस्टिनेशन तक पहुंच जाए। यह एड्रेसिंग के लिए आईपी एड्रेस का प्रयोग करता है। आईपी, आईसीएमपी, एआरपी, आईजीएमपी प्रोटोकॉल इसी लेयर पर काम करते हैं। तो बेसिकली इस लेयर का काम क्या है कि जो भी डेटा ट्रांसमिट होना है उसके लिए वो रूट को हैंडल करे। फॉर एग्जांपल ये आपका डिवाइस वन है, ये डिवाइस टू है। आप डिवाइस वन से डिवाइस टू में डेटा को ट्रांसमिट करना चाहते हैं यूजिंग इंटरनेट, तो यहाँ पर क्या होंगी, यहाँ पर कई सारी इस नेटवर्क से कई सारी डिवाइसेस कनेक्ट होंगी। तो उस केस में इस डिवाइस से लेकर इस डिवाइस तक, इस डिवाइस तक रूट को तय करने का काम कौन करता है, इंटरनेट लेयर। और यहाँ पर इस एड्रेस को, यानी जो आपका डेटा है वो सही तरी-, सही डेस्टिनेशन तक पहुँच जाए उसके लिए यहाँ पर इंटरनेट एड्रेस प्रोटोकॉल भी काम करता है, ठीक है, यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस भी काम करता है। तो बेसिकली इसका काम क्या है, दो डिवाइसेस के बीच में रूट को डिफाइन करना, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा इंटरनेट लेयर। देन इसके बाद आपका आता है ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर को ही हम लोग होस्ट टू होस्ट लेयर भी कहते हैं। इसका कार्य डेटा पैकेट को छोटे-छोटे पार्ट्स में बांटना है, हेडर इन्फॉर्मेशन को जोड़ना है, end to end error free data deliver करना है, flow control, source and destination port को जोड़ना इत्यादि। यानी कि जो इसका मेन काम मैं आपको बताता हूँ, इसका मेन काम ये है कि जो डेटा था उसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड करें, जिसको हम लोग बोलते हैं पैकेट, ठीक है। देन इसके बाद जो पैकेट्स हैं उसमें जो हेडर इन्फॉर्मेशन होती है कि उस डेटा को कहाँ पर डिलीवर करना है, वो जो पैकेट है उसका नंबर क्या है, सीक्वेंस नंबर क्या है, और उसका डेस्टिनेशन एड्रेस क्या है, और उसका सोर्स एड्रेस क्या है, ठीक है, उसका पोर्ट नंबर कौन सा है कि उसको किस पोर्ट पर डिलीवर करना है, ठीक है। तो और फ्लो कंट्रोल, यानी कि जिस स्पीड से यहाँ से डेटा ट्रांसमिट हो रहा है उसी उसी स्पीड से जो डेस्टिनेशन एड्रेस है, जो डेस्टिनेशन जो डेस्टिनेशन डिवाइस है, वो उसी स्पीड से डेटा को रिसीव करे, तो ये भी फ्लो कंट्रोल भी इसी का काम होता है। तो ये सारे काम होते हैं ये आपके कौन करता है, ट्रांसपोर्ट लेयर। और ट्रांसपोर्ट लेयर पे दो प्रोटोकॉल काम करते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं। पहला आपका है टीसीपी, दूसरा है यूडीपी, यानी कि transmission control protocol, user datagram protocol, ठीक है। जो टीसीपी हो, जो टीसीपी है ये एक कनेक्शन ओरिएंटेड, जो टीसीपी है वो एक कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है, जबकि जो यूडीपी है ये एक कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल है। अब बात ये आती है कि जो टीसीपी है ये कनेक्शन ओरिएंटेड क्यों है, इसका रीज़न क्या है, इसको हम लोग कनेक्शन ओरिएंटेड क्यों कहते हैं। तो जो आपका टीसीपी है वो डेटा को ट्रांसमिट करने से पहले क्या करता है, डिवाइसेस के बीच में एक कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है, कनेक्शन को स्थापित करता है, देन इसके बाद डेटा को ट्रांसमिट करना शुरू करता है। जबकि जो आपका यूडीपी है ये डेटा को ट्रांसमिट करने से पहले, ट्रांसफ़र करने से पहले रूट यानी कि एक कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं करता है, यानी कि ये डायरेक्टली डेटा को सेंड करता है, ये पहले कनेक्शन को इस्टेब्लिश नहीं करता है। इस वजह से हम लोग यूडीपी को कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल कहते हैं। और जो आपका यूडीपी है ये रिलायबल नहीं है, जबकि जो टीसीपी है ये रिलायबल है, यानी कि आप इसे विश्वास कर सकते हैं जो भी डेटा होगा वो सही तरीके से डेस्टिनेशन डिवाइस तक पहुंच ही जाता है, ठीक है। तो इसमें आपका जो डेटा होता है वो मिस नहीं होता है। तो जो आपका ट्रांसपोर्ट लेयर है इसमें जो डेटा होता है वो सेगमेंट में होता है, ठीक है। तो ये थी आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट लेयर की, and that is application layer. तो जो एप्लीकेशन लेयर है यह यूजर के सबसे नज़दीक होती है। इसका मुख्य कार्य एप्लीकेशन के साथ में इंटरेक्ट करना है जो इंटरनेट से कनेक्ट है। कहने का मतलब ये है कि जो आपका, जहाँ से आप लोग डेटा को एंटर कर रहे होते हैं तो वो आपका होता है एप्लीकेशन लेयर। फॉर एग्जांपल जो आपका ब्राउज़र है, जो आपका ब्राउज़र है ये आपका एक एप्लीकेशन लेयर के अंतर्गत आता है जो कि आपकी बात को उस कंप्यूटर तक पहुंचाता है। तो जो आपका एच टी टी पी है, एस एम टी पी है, डी एस सी पी है, डी एन एस है, एस एन एम पी है, एफ टी पी है, telnet, T F T P, N T P, जो प्रोटोकॉल्स हैं ये इसी लेयर पे काम करते हैं। और जो इसमें डेटा होता है वो डेटा की फॉर्म में होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करता हूँ। इसके आगे ऐसे मॉडल को मैं थोड़ी देर बाद शूट करूँगा क्योंकि मुझे लगता है कि मैं आपको सही तरीके से समझा नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं थोड़ा आराम करता हूँ, देन इसके बाद हम लोग इसके आगे कंटिन्यू करेंगे।
अगला टॉपिक है ओएसआई मॉडल। तो जो ओएसआई है इसका फुल फॉर्म होता है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। यह एक रेफरेंस मॉडल है जिसे आईएसओ यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन ने डेवलप किया है। ओएसआई मॉडल यह डिफाइन करता है कि टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क पर दो नोड्स यानी कि दो कंप्यूटर या दो डिवाइसेस के बीच में डेटा कैसे ट्रांसमिट होता है। इस नेटवर्क कम्युनिकेशन को सात भागों में बांटा गया है जिसे हम लोग लेयर कहते हैं, और हर एक लेयर का अलग-अलग काम होता है। एक से चार लेयर को हम बोलते हैं लोअर लेयर, जबकि जो पाँच से लेकर सात तक की लेयर हैं उसे हम बोलते हैं अपर लेयर। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ओएसआई मॉडल क्या होता है। बेसिकली जो ओएसआई मॉडल है यह डिस्क्राइब करता है कि
जो नेटवर्क होता है, नेटवर्क पर डेटा और इन्फॉर्मेशन कैसे सेंड और रिसीव होती है, ठीक है। तो ये रहा आपका ओएसआई मॉडल। अब बात ये आती है, आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि अभी आपने पढ़ाया है टीसीपी आईपी मॉडल और अब आप पढ़ा रहे हैं ओएसआई मॉडल, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? तो मैं आपको इन दोनों में एक मेजर डिफरेंस बताता हूँ। अगर आप चाहें तो आप डिफरेंस ये भी ले सकते हैं कि इसमें चार लेयर होती है, उसमें सात लेयर होती है, ठीक है। लेकिन जो मेन मुद्दा है, मेन डिफरेंस है, वो ये कि जो टीसीपी आईपी मॉडल है इसे यूज़ किया गया है, यानी इसे इम्प्लीमेंट किया गया है। जो आपका इंटरनेट है इसमें आपका टीसीपी आईपी मॉडल यूज़ होता है, ठीक है। लेकिन जो ओएसआई मॉडल है ये सिर्फ और सिर्फ एक रेफरेंस मॉडल है, यानी कि एक इमेजिन किया गया कि हाँ जो नेटवर्क है, जो कम्युनिकेशन है, वो कुछ इस टाइप से होता होगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो टीसीपी आईपी है इसका यूज़ होता है, जबकि जो ओएसआई मॉडल है ये ये एक रेफरेंस मॉडल है जिसे सिर्फ इमेजिन किया गया है कि हाँ इस टाइप से काम होता हुआ होगा, यानी कि इसको सिर्फ और सिर्फ पेपर पर बनाया गया है, ठीक है, यानी इसका सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन डॉक्यूमेंटेशन हुआ है, लेकिन जो टीसीपी आईपी है इसको इम्प्लीमेंट किया गया है। तो ये आपका मेन डिफरेंस है। अब हम देखते हैं कि ओएसआई मॉडल में सेवन लेयर होती हैं, बात सही है, लेकिन कौन कौन सी लेयर्स होती हैं। तो देखिए ध्यान से, मैं थोड़ा इसको जूम आउट कर देता हूँ, सॉरी जूम इन, ये रहा, ठीक है। चलिए, तो जो पहली लेयर है and that is physical layer, इसके बाद data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer और एप्लीकेशन लेयर, ठीक है। तो ये आपकी हो गई सेवन लेयर। जो ये आपकी सेवन, सिक्स और फोर्थ, ठीक है, सेवन, सिक्स और फिफ्थ, जो आपकी ये तीन लेयर्स हैं इनको हम बोलते हैं सॉफ्टवेयर लेयर, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आपकी ये लेयर्स आती हैं। देन इसके बाद जो ट्रांसपोर्ट लेयर है इसे हम लोग बोलते हैं हार्ट ऑफ ओएसआई, यानी कि ओएसआई का हृदय, ठीक है। जबकि जो आपकी नेटवर्क लेयर है, डेटा लिंक लेयर है और फिजिकल लेयर है, इनको हम बोलते हैं हार्डवेयर लेयर। जब भी कोई बंदा सेंड कर रहा होता है तो उस केस में जो इन लेयर का सीक्वेंस होता है कुछ इस टाइप से होती है। जो सेंडर है, सॉरी एरो गलत बन गया है, जो सेंडर है उसके लिए पहली लेयर होगी एप्लीकेशन लेयर, देन इसके बाद प्रेजेंटेशन, देन इसके बाद कुछ इस टाइप से। लेकिन जो रिसीवर होगा उसके लिए जो सीक्वेंस रहेगा इन लेयर्स का वो इस टाइप से रहेगा। आपको यहाँ पर बताया गया है। अगर आप लोग ऊपर से नीचे जाएंगे तो उसका मतलब ये है कि सेंडर है, अगर आप नीचे से ऊपर जाएंगे तो उसका मतलब क्या है, वो रिसीवर के लिए है। तो ये आपकी थी सेवन लेयर। अब हम देखते हैं कि कौन सी लेयर का कौन सा काम होता है। तो जो सबसे पहली लेयर है and that is physical layer. तो जो फिजिकल लेयर है ये डिफाइन करती है जो भी आपके होते हैं फिजिकल कनेक्शन और इलेक्ट्रिकल कनेक्शन, ठीक है, कि जो आपका डेटा ट्रांसमिशन है वो कैसा है, यानी कि ट्रांसमिशन मीडियम कैसा है, वोल्टेज क्या है, डेटा की रेट क्या है, ठीक है। और यही लेयर आपका डिजिटल सिग्नल को डिजिटल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज करती है, इसी लेयर इसी लेयर के अंतर्गत आपका आता है, ठीक है। तो मैं आपको ऐसे मॉडल के बारे में एक अच्छी सी पिक्चर दे दूंगा, ठीक है। मैं उसको डेवलप कर रहा हूँ, जैसे वो डेवलप हो जाएगी तो मैं आपको सेंड कर दूंगा, तो उससे आपके जो पार्ट में एमसीक्यूज़ आते हैं वो आपके अच्छे तरीके से वहाँ से क्लियर हो जाएंगे। तो ये आपकी होती है फिजिकल लेयर, यानी कि जो भी आपके फिजिकल कनेक्शन होते हैं, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन होते हैं, वोल्टेज होता है, डेटा रेट क्या होती है, डेटा ट्रांसमिशन का मीडियम क्या है, ये सब आपका इसी लेयर के अंतर्गत आता है। जो आपका एटीएम है, एटीएम यानी कि वो एटीएम नहीं जिससे जिससे आप लोग पैसा निकालते हैं, असिंक्रोनस ट्रांसफ़र मोड, ठीक है, वो वाला एटीएम, ठीक है। एफडीडीआई है, ये आपके सारे के सारे जो हैं ये इसी लेयर पे काम करते हैं। कौन सी लेयर पे? फिजिकल लेयर पे। और दूसरी बात कि जो आपका फिजिकल लेयर है इसमें जो डेटा होता है वो बिट्स की फॉर्म में होता है। कैसा होता है? बिट्स की फॉर्म में होता है। तो ये आपका था फिजिकल लेयर। देन इसके बाद आपका आता है डेटा लिंक लेयर। तो इस लेयर में जो डेटा होता है वो फ्रेम्स की फॉर्म में होता है। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है और ये इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है कि जो डेटा लिंक लेयर है उसमें जो डेटा होता है वो किस फॉर्म में होता है, तो आपका आंसर आएगा फ्रेम्स की फॉर्म में, जबकि फिजिकल लेयर में डेटा बिट्स की फॉर्म में था, ठीक है। तो यह लेयर डेटा पैकेट को इनकोड और डिकोड करती है। नोड्स के बीच फिजिकल कनेक्शन स्थापित करना व टर्मिनेट करना इसी लेयर का काम है। कहने का मतलब यह है कि जब भी आप लोग एक नोड से दूसरी नोड में डेटा को ट्रांसमिट कर रहे होते हैं तो उस केस में जो फिजिकल कनेक्शन इस्टेब्लिश होता है वो इसी लेयर के अंतर्गत होता है। एंड इसके बाद जब डेटा ट्रांसमिट हो जाता है तो उस केस में इस कनेक्शन को टर्मिनेट करने का काम भी यही लेयर करती है, ठीक ठीक है। और इस लेयर की इस लेयर की दो सब लेयर हैं। पहली है एल एल सी, जिसका फुल फॉर्म होता है लॉजिक लिंक कंट्रोल, ठीक है। इस ये क्या करती है, ये जो भी आपका synchronization, flow control, error checking, इन सबको कंट्रोल करती है, ठीक है। चलिए देन इसके बाद जो दूसरी सब लेयर है एंड दैट इज़ मैक, यानी कि मीडिया एक्सेस कंट्रोल, और यह जो फिजिकल एड्रेस होती है उसको मैनेज करती है। तो ये आपका था डेटा लिंक लेयर, जो कि ऐसे मॉडल की सेकंड लेयर है। देन इसके बाद आपका आता है नेटवर्क लेयर। तो नेटवर्क लेयर क्या करती है, यह नोड्स के बीच में, कौन सी नोड, जो सोर्स और डेस्टिनेशन की हैं, यानी कि यह सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए एक लॉजिकल पाथ इस्टेब्लिश करती है। जो डेटा लिंक लेयर थी वो फिजिकल पाथ इस्टेब्लिश कर रही थी, जबकि जो नेटवर्क लेयर है ये लॉजिकल पाथ इस्टेब्लिश करती है और यह लेयर इसके लिए आईपी एड्रेस का यूज़ करती है। यह लेयर आईपी एड्रेस का यूज़ करती है। वह जो डेटा होता है, जो डेटा होता है वो पैकेट की फॉर्म में होता है एड्रेसिंग, रूटिंग, फॉरवर्डिंग आदि इसी के कार्य हैं। आपके यहाँ पे, आपके यहाँ एग्ज़ाम में इससे संबंधित एक क्वेश्चन आता है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि जो आईपी एड्रेस है वो एसआई मॉडल की किस लेयर के अंतर्गत आता है, तो आपका आंसर आएगा नेटवर्क लेयर, ठीक है। देन इसके बाद आपका आता है ट्रांसपोर्ट लेयर, क्या आता है? और एक बात कि जो आपका डेटा लिंक लेयर है, जो आपका डेटा लिंक लेयर कहाँ गई, हाँ, जो आपकी डेटा लिंक लेयर है, यहीं आपका जो कनेक्शन होता है वो आपका पॉइंट टू पॉइंट होता है, ठीक है। तो जो आपका पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन होता है वो आपका डेटा लिंक लेयर के अंतर्गत आता है, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। देन इसके बाद आपका आता है नेटवर्क लेयर, आपका हो चुका है, हाँ नेटवर्क लेयर हो चुका है। अब आप बारी किसकी, ट्रांसपोर्ट लेयर की। तो यह लेयर एंड सिस्टम के बीच डेटा को सीक्वेंस में ट्रांसमिट करने व end to end error recovery के प्रति भी जिम्मेदार है। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि ये आपका एक यूज़र है, एक यूज़र ये है, ठीक है। मान लीजिए कंप्यूटर वन है, कंप्यूटर टू है, तो इनको हम बोलेंगे एंड यूज़र, क्योंकि डेटा इस एंड से इस एंड में ट्रांसफ़र होगा, ट्रांसमिट होगा, तो इनको हम बोलते हैं एंड यूज़र, या हम बोल सकते हैं एंड सिस्टम, ठीक है। चलिए, तो इसमें जो डेटा है वो सीक्वेंस में ट्रांसमिट करना और रिकवरी को भी, फॉर एग्जांपल यहाँ से डेटा ट्रांसमिट हो रहा था और बीच में कनेक्शन इंटरप्ट हो गया, तो उस केस में जो डेटा का लॉस हुआ है उसको दोबारा से रिकवर करे, ये भी काम ट्रांसपोर्ट लेयर का ही होता है। ट्रांसपोर्ट लेयर में जो आपका डेटा होता है वो सेगमेंट में होता है। किसमें होता है? सेगमेंट में होता है। यहाँ पर उन्होंने टाइपिंग नहीं की है, पता नहीं किस हिसाब से टाइपिंग की गई है, ठीक है। जो ट्रांसपोर्ट लेयर है इसमें जो डेटा होता है वो सेगमेंट में होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर आपका जो कनेक्शन होता है वो आपका होता है एंड टू एंड, जबकि डेटा लिंक लेयर में कनेक्शन कैसा था, पॉइंट टू पॉइंट। तो ये आप इसको नोट कर सकते हैं क्योंकि ये आपके क्वेश्चन आपके एग्जाम में पार्ट वन में आते हैं, ठीक है। चलिए, तो जो पॉइंट टू पॉइंट है वो आपका आएगा डेटा लिंक लेयर में, जबकि जो एंड टू एंड है वो आपका आएगा ट्रांसपोर्ट लेयर में। ट्रांसपोर्ट लेयर में आपके दो पॉपुलर प्रोटोकॉल हैं, पहला है यूडीपी और दूसरा है टीसीपी। तो ये दोनों प्रोटोकॉल हैं जो कि इस लेयर पे काम करते हैं, ठीक है। तो जो यूडीपी है वो कनेक्शन लेस है और जो टीसीपी है वो कनेक्शन ओरिएंटेड है। आपको बताना है कि जो आईपी है, आईपी एड्रेस जो आपका होता है ना इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये कनेक्शन लेस है या फिर कनेक्शन ओरिएंटेड है, ठीक है। तो ये आपकी हो गई ट्रांसपोर्ट लेयर। और चलिए ठीक है, तो ये आपका होगा ट्रांसपोर्ट लेयर। देन इसके बाद आपका आता है सेशन लेयर। तो जो सेशन लेयर होती है यह एप्लीकेशन के बीच में एक वर्चुअल कनेक्शन या हम बोल सकते हैं चैनल स्थापित करती है, जिसे बोलते हैं सेशन। यह कनेक्शन को कनेक्शन को स्थापित करना यानी कि कनेक्शन को इस्टेब्लिश करना, उसे मैनेज करना और उसे टर्मिनेट करने का काम कौन करता है, सेशन लेयर करता है। और जब ये सेशन चल रहा होता है तो उस केस में ये बनाता है एक चेक पॉइंट। क्या बनाता है? चेक पॉइंट, ताकि सेशन के इंटरप्ट होने पर, यहाँ पर गलत लिखा गया है, यहाँ पर क्या आएगा? इंटरप्ट, यानी कि जब सेशन इंटरप्ट हो जाए तो सेशन के इंटरप्ट होने पर आखिरी चेक पॉइंट के आधार पर डेटा वहीं से पुनः ट्रांसमिट हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि फॉर एग्जांपल ये डिवाइस वन है, ये डिवाइस टू है, यहाँ से डेटा यहाँ पर ट्रांसमिट हो रहा था, ठीक है। तो क्या करेगा, जब डेटा को, जब डेटा ट्रांसमिट होगा तो उस केस में वो बनाता है चेक पॉइंट। क्या बनाता है? चेक पॉइंट, ठीक है। तो चेक पॉइंट में होता क्या है कि जो पैकेट यहाँ से डिलीवर हो रहा है उसके बारे में उसके पास इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल दो पैकेट यहाँ से ट्रांसमिट हो चुके थे, इस डिवाइस ने दो पैकेट ट्रांसमिट कर लिए, ठीक है, रिसीव कर लिए, लेकिन हुआ क्या, जो कनेक्शन था वो बीच में इंटरप्ट हो गया, यानी कि कनेक्शन टूट गया। तो उस केस में जो दो पैकेट हैं वो तो छूट गए। तो इस केस में होगा क्या, चूँकि उसने चेक पॉइंट बनाया था तो इस केस में वो चेक, उनको चेक करेगा कि डेटा कहाँ तक ट्रांसमिट हो चुका था। तो जो लास्ट वाला चेक पॉइंट होगा उसके आधार पर वो जो बचे हुए पैकेट्स हैं उनको ट्रांसमिट करना शुरू कर देगा। तो ये बेनिफिट होता है किसका, चेक पॉइंट का। तो जो सेशन लेयर है आपको समझ में आ गई होगी। देन इसके बाद बात आती है प्रेजेंटेशन लेयर की। तो प्रेजेंटेशन लेयर क्या करती है, यह नेटवर्क फॉर्मेट डेटा को, यह डेटा को नेटवर्क फॉर्मेट से एप्लीकेशन फॉर्मेट यानी कि M P three, M P E G, P N G में चेंज करती है, और इन डेटा को कौन से एप्लीकेशन फॉर्मेट को उनको चेंज करती है नेटवर्क में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो प्रेजेंटेशन लेयर है इसका मेन काम क्या है कि वो डेटा फॉर्मेट जो नेटवर्क समझता है उसको चेंज करना एप्लीकेशन फॉर्मेट में, और एप्लीकेशन फॉर्मेट को समझ चेंज करना नेटवर्क फॉर्मेट में, ये इसी का मेन काम होता है। देन इसके अलावा इनक्रिप्शन यानी कि डेटा को इनक्रिप्ट करना, उसको डिक्रिप्ट करना, उसको कंप्रेस करना, ये सारे काम भी आपके प्रेजेंटेशन लेयर के अंतर्गत आते हैं। इसी में आपका आस्काई कोड भी आता है, ठीक है, कौन सा, आस्काई कोड। तो ये आपको ध्यान रखना है। और डेटा को रिप्रेजेंट करने का काम भी यही लेयर करती है। देन इसके बाद आपका आता है एप्लीकेशन लेयर। तो यह यूज़र, यह यूज़र सॉफ्टवेयर के साथ सीधे सीधे इंटरेक्ट होती है। वह यूज़र सॉफ्टवेयर के से डेटा को एक्सेप्ट करना, वह आने वाली इंफॉर्मेशन को यूज़र सॉफ्टवेयर पर दर्शाता है। कहने का मतलब क्या है कि जो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, यहाँ पे सॉफ्टवेयर नहीं होगा, यहाँ पर लेयर होगा। जो एप्लीकेशन लेयर है यह यूज़र सॉफ्टवेयर के साथ में सीधे इंटरेक्ट होती है। जो भी डेटा यूज़र इंटर करता है वो इस लेयर के अंतर्गत आता है, और जो डेटा इस जो डेटा होता है वो क्या करता है, जो नेटवर्क से आ रही इन्फॉर्मेशन होती है उसको भी यूज़र के सॉफ्टवेयर पर दिखाने का काम इसी लेयर का होता है। जो ये लेयर है, कौन सी लेयर? एप्लीकेशन लेयर। इसमें आपका H T T P, S M T P, POP, telnet और एन एफ एस, ये आपके सारे के सारे प्रोटोकॉल इसी लेयर पे काम करते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो जो आपका एक बात और ध्यान रख लीजिएगा, यहाँ से मुझे ध्यान आ गई लास्ट में, कि जो आपका हब होता है, जो हब होता है और रिपीटर होता है, जो हब और रिपीटर होता है, ये आपके दोनों ही डिवाइस फिजिकल लेयर पे काम करते हैं। तो ये
कहता हूँ कि जब भी आप कोई डेटा अपने मोबाइल से किसी रिलेटिव के पास सेंड करते हैं या कोई मैसेज सेंड करते हैं तो वो आपके रिलेटिव के पास ही क्यों जाता है? क्योंकि इंटरनेट से इंटरनेट से तो कई सारी डिवाइसेस कनेक्ट हैं, किसी दूसरे में डिलीवर क्यों नहीं होता है? फॉर एग्ज़ाम्पल, ये आपका मोबाइल है और आपका ये कोई रिलेटिव है और उसका ये पीसी है। आप यहाँ से कोई डेटा सेंड करते हैं तो वो आपके रिलेटिव के पास ही क्यों जाता है? वो इंटरनेट से जो तमाम सारी डिवाइसेस कनेक्ट हैं उसमें ट्रांसफ़र क्यों नहीं हो जाता? क्यों? इसका कारण यह है कि इंटरनेट से जितनी भी डिवाइसेस कनेक्ट हैं उन सब का एक यूनिक नंबर होता है जिसे बोलते हैं आईपी एड्रेस। तो चलिए समझते हैं हम लोग आईपी एड्रेस के बारे में कि आईपी एड्रेस आखिर होता क्या है। आपको बताया गया है कि आईपी एड्रेस का पूर्ण रूप इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। जब हम किसी नेटवर्क में एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर डेटा सेंड करते हैं तो वह आईपी एड्रेस के कारण ही उस डिवाइस को पहचान पाता है और डेटा को डिलीवर करता है। तो आपको यहाँ से एक बात समझ में आ गई होगी कि जो भी डिवाइसेस इंटरनेट से कनेक्ट हैं, चाहे वो आपका मॉडेम हो, कंप्यूटर हो, सर्वर हो, राउटर हो या फिर कोई अन्य डिवाइस हो, जो भी डिवाइस इंटरनेट से कनेक्ट है उस डिवाइस का एक यूनिक एड्रेस होता है जिसे हम बोलते हैं आईपी एड्रेस। आईपी एड्रेस को आईएएनए, आईपी एड्रेस को आईएएनए यानी कि इंटरनेट असाइंड नंबर्स अथॉरिटी के द्वारा ग्लोबली मैनेज किया जाता है। लेकिन अलग-अलग कंट्री में हमें आईपी एड्रेस आईएसपी यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर प्रोवाइड कराते हैं। अब क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये आता है कि आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि वो कंपनी जो हमें इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड कर रही है उसे हम बोलते हैं आईएसपी। जैसे हो गया जियो, एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, ये क्या हैं? आईएसपी हैं। और आईएसपी ही हमें इंटरनेट की सेवा प्रोवाइड कराती हैं और आईपी एड्रेस भी प्रोवाइड करती हैं। ठीक है, अब अगला पॉइंट आता है कि जो आईपी एड्रेस है इसे हम लॉजिकल एड्रेस भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है कि आईपी एड्रेस को हम किस एड्रेस के नाम से जानते हैं, तो आपको ऑप्शन देता है लॉजिकल, फिजिकल या फिर हार्डवेयर। तो आप वहाँ पर टिक करेंगे लॉजिकल एड्रेस। जबकि एक आपका होता है मैक एड्रेस यानी कि मीडिया एक्सेस कंट्रोल, इसके बारे में हम लोग अगली वीडियो में जानेंगे।
मैक एड्रेस को हम हार्डवेयर एड्रेस या फिर फिजिकल एड्रेस बोलते हैं, जबकि आईपी एड्रेस को लॉजिकल एड्रेस बोलते हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि जो आईपी एड्रेस है वो ओ एस आई मॉडल की किस लेयर पर वर्क करता है। आप जानते हैं कि ओ एस आई का फुल फॉर्म क्या होता है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। इसमें सात लेयर होती हैं और उनमें से एक लेयर है नेटवर्क लेयर। तो नेटवर्क लेयर पर ही आईपी एड्रेस वर्क करता है। ठीक है, क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, इसको आप समझ लीजिएगा कि ओ एस आई मॉडल की नेटवर्क लेयर पर आईपी एड्रेस वर्क करता है। जो आईपी एड्रेस है इसके दो वर्जन हैं। पहला वर्जन है आई पी वी फोर यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर, एक है इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन सिक्स, इसे हम बोलते हैं नेक्स्ट जनरेशन का आईपी एड्रेस। अब पहले समझते हैं कि हम लोग आई पी वी फोर यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर के बारे में। तो जो आई पी वी फोर है यह आईपी एड्रेस का चौथा वर्जन है। I P V four thirty two bit लंबा एड्रेस होता है जो चार ऑक्टेट में बटा होता है और प्रत्येक ऑक्टेट डॉट द्वारा अलग होता है। ठीक है, ये जो मैं टर्म्स में आपको बता रहा हूँ, पॉइंट बता रहा हूँ, मैं आपको एक एग्जांपल के साथ में समझाने का प्रयास करूँगा तो आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट आपको यहाँ पर दिया गया है कि प्रत्येक ऑक्टेट में न्यूनतम मान जीरो और अधिकतम मान दो सौ पचपन हो सकता है, इसके अलावा कोई अन्य वैल्यू नहीं हो सकती है जो इस रेंज से बाहर होगी। नेक्स्ट पॉइंट है कि हम लोग आईपी एड्रेस वर्जन फोर के एड्रेस को डेसिमल फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं। आई पी वी फोर को पांच क्लासेस में बांटा गया है, चार नहीं पांच, किसमें पांच, पांच क्लास में बांटा गया है, class A, class B, class C, class D और क्लास ई। जो आईपी एड्रेस वर्जन फोर है इसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। पहला होता है नेटवर्क आईडी, दूसरी होती है होस्ट आईडी। जो आई पी वी फोर है इसमें जितने भी पॉसिबल एड्रेस हैं उनकी संख्या है टू की पावर थर्टी टू, यानी कि आप इस वर्जन से इतने एड्रेस असाइन कर सकते हैं डिवाइसेस को, यानी कि लगभग फोर बिलियन। लेकिन हुआ क्या कि जब पहले के समय में इतने ज़्यादा डिवाइस नहीं थे तो उस टाइम पे तो ये काम कर गया, लेकिन आज के ज़माने में जो ये रेंज है इस रेंज से कहीं आगे हमारे पास डिवाइसेस हैं। तो दिक्कत ये आ गई कि अब एड्रेस कम पड़ गए, डिवाइस ज़्यादा हो गई, तो उन डिवाइस को कैसा नंबर दिया जाए, कौन सा यूनिक नंबर दिया जाए, तो इसके लिए बनाया गया आई पी वी सिक्स। तो इसके बारे में हम बात करेंगे बाद में, पहले देखते हैं हम लोग आई पी वी फोर का एग्जाम्पल। तो आपको यहाँ पर दिया गया एग्जाम्पल, मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आपको मैं समझा सकूँ। तो जो आप यहाँ पर एक एड्रेस देख पा रहे हैं one ninety two dot three dot five dot six, तो ये जो एग्जाम्पल है ये आई पी वी फोर का है, यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर का है। अब आप देखिए ध्यान से, कि जो ये आई पी वी फोर का एड्रेस होता है वो थर्टी टू बिट लंबा होता है और ये चार सेक्शन में बटा होता है। एक सेक्शन आपका ये हो गया, एक सेक्शन ये, एक सेक्शन ये और एक सेक्शन ये। प्रत्येक सेक्शन डॉट द्वारा सेपरेट किया जाता है, ये देख सकते हैं आप। और प्रत्येक सेक्शन को हम ऑक्टेट बोलते हैं। ऑक्टेट का मतलब क्या होता है कि हर एक सेक्शन में एट बिट होती हैं। कितनी होती हैं? एट बिट यहाँ, एट बिट यहाँ, एट बिट यहाँ पर, एट बिट यहाँ पर, यानी कि एट फोर या थर्टी टू। इसीलिए जो आपका आईपी एड्रेस है, आईपी एड्रेस वर्जन फोर है, वो थर्टी टू बिट लंबा होता है। तो आपको इतना क्लियर हो गया होगा। और दूसरा पॉइंट वो ये है कि जो प्रत्येक सेक्शन होता है, जो प्रत्येक ऑक्टेट होता है, उसकी मिनिमम वैल्यू ज़ीरो और मैक्सिमम वैल्यू दो सौ पचपन होगी। अगर इसके बीच में या फिर इसके बाद इसके अलावा कोई नंबर है, इस रेंज के बाहर कोई नंबर है, तो वो एक वैलिड आईपी एड्रेस नहीं होगा। अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखता हूँ one ninety two dot three dot five dot six hundred, अगर मैं आपसे कहूँ कि क्या ये आईपी एड्रेस वैलिड है, तो आपका आंसर आएगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये टर्म तो सही है, लेकिन यहाँ पर जो टर्म वैल्यू दी गई है ये क्या है, इस रेंज से बाहर है, इस वजह से ये एक वैलिड आईपी एड्रेस नहीं है। तो आपको यहाँ से आई पी वी फोर के बारे में समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं कि आई पी वी फोर में कौन-कौन सी क्लासेस होती हैं, उनकी क्या रेंज होती है। तो आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा होगा साफ-साफ कि जो क्लास ए है, जो क्लास ए है उसमें एक नेटवर्क आईडी और तीन होस्ट आईडी होती हैं और जिसकी रेंज है वो है एक से लेकर एक सौ छब्बीस। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये एक से लेकर एक सौ छब्बीस, एक सौ अट्ठाईस से लेकर एक सौ इक्यानवे, ये कहाँ है? ये हम कैसे मालूम पड़ेगा कि जो आईपी एड्रेस हमको दिखाया जा रहा है वो किस रेंज का है? तो आपको यहाँ पर जो एड्रेस दिखा दिया जाएगा तो उसमें जो पहला वाला ऑक्टेट होगा उसमें से आपको इस वैल्यू को यहाँ पर मैच कराना है। तो इस केस में आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि जो 192 है वो इस रेंज में आएगा। तो उस हिसाब से जो आपके सामने यहाँ पर आईपी एड्रेस दिया गया है वो क्लास सी का है। तो आपने यहाँ पर सीखा है कि जो क्लास ए है उसमें एक नेटवर्क आईडी, तीन होस्ट आईडी होती हैं और इसकी रेंज एक से लेकर 126 तक होती है। क्लास बी की, क्लास बी में दो नेटवर्क आईडी और दो होस्ट आईडी होती हैं, इसकी रेंज 128 से लेकर एक सौ इक्यानवे तक होती है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि यहाँ पर 126 था तो 127 कहाँ गया? तो मेरे भाई 127 वाली आईडी को हम बोलते हैं लूप बैक एड्रेस। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है कि आपको दे देगा तीन चार आईपी एड्रेस, आपसे कहेगा कि इनमें से ऐसा कौन सा एड्रेस है जो एक लूप बैक एड्रेस का एग्जाम्पल है। तो आपको यहाँ पर 127 वाले आईपी एड्रेस को टिक करना होगा।
जो क्लास सी है उसमें तीन नेटवर्क आईडी होती हैं, एक होस्ट आईडी होती है और उसकी रेंज होती है एक सौ बानवे से लेकर दो सौ तेईस तक। क्लास डी की रेंज दो सौ चौबीस से लेकर दो सौ उनतालीस तक। क्लास ई की रेंज दो सौ चालीस से लेकर दो सौ चौवन तक होती है। तो आपको इतने टर्म यहाँ से क्लियर हो गए होंगे। मैं आपको एक आईपी एड्रेस लिख के देता हूँ और आपको बताना है कि ये किस क्लास का है। मैंने यहाँ पर लिखा फॉर एग्जांपल 92.0.5.6। तो आपको बताना है कि ये किस एड्रेस, किस क्लास का है। पहले मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, इसके बाद मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, उसका आंसर आपको कमेंट में करना होगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि आप पहचानेंगे कैसे, तो आपको बिल्कुल कुछ भी नहीं करना है। जो पहला टर्म दिया गया है, जो पहला ऑक्टेट है, आप उसको उठाइए। तो यहाँ पर लिखा गया है 92। आपको इस रेंज में मैच करना है कि 92 कहाँ पर आएगा। क्या 1 से लेकर 126 के बीच में 92 आएगा? तो मालूम पड़ा हाँ। तो चूँकि जो ये पहले इसका पहला ऑक्टेट है वो इस रेंज में आ रहा है और ये रेंज किसकी है, क्लास ए की है। तो इस केस में जो ये आपका आईपी एड्रेस है ये क्लास ए का आईपी एड्रेस कहलाएगा। मैं आपके सामने एक लिखता हूँ आईपी एड्रेस, फॉर एग्जांपल 178.6.6.0। आपको बताना है कि ये एड्रेस किस क्लास का है। अगर आप चाहें तो आप स्क्रीन को पॉज करके इस टर्म को इस रेंज में मिला सकते हैं और आंसर कमेंट में कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आई पी वी सिक्स के बारे में, यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 के बारे में। तो यह इंटरनेट प्रोटोकॉल का छठा वर्जन है। यह 128 बिट लंबा होता है, जबकि आई पी वी फोर बत्तीस बिट लंबा था और वो डेसिमल फॉर्म में प्रेजेंट कर रहे थे। और जो आई पी वी सिक्स है इसे हम हेक्साडेसिमल फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं और इसे 8 ग्रुप में बांटा गया होता है। प्रत्येक ग्रुप कॉलन से अलग किया जाता है, जबकि उसमें डॉट से प्रत्येक पार्ट अलग हो रहा था और उसमें 4 पार्ट थे, यानी कि 4 सेक्शन थे। जबकि यहाँ पर कितने सेक्शन हैं, 8 सेक्शन है, या हम बोल सकते हैं 8 ग्रुप है। अगला पॉइंट ये है कि इसमें एड्रेस की संख्या 2 की पावर 128 है, यानी कि आप इसमें इतने सारे एड्रेस असाइन कर सकते हैं अलग-अलग डिवाइसेस को, यानी कि ये आपका अरबों खरबों में है, जबकि इतनी डिवाइसेस भी नहीं है। तो इसीलिए आई पी वी सिक्स को बनाया गया ताकि जो भी डिवाइसेस के लिए यूनिक एड्रेस कम पड़ रहे थे, आई पी एड्रेस नहीं हो पा रहे थे, तो उनको यहाँ से एडजस्ट किया जाए। आपको यहाँ पर एक एग्जांपल दिख रहा होगा twenty four zero eight colon forty sixty three colon twenty one eight A colon ninety five seventy seven colon seventy three thirty four colon zero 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 colon zero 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 colon eighty five A three. तो जो आपको यहाँ पर आई पी एड्रेस दिख रहा है ये आई पी वी सिक्स यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 का एग्जाम्पल है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो ये आईपी एड्रेस है ये हेक्साडेसिमल फॉर्म में लिखा गया है और यहाँ पर आप एट ग्रुप हैं और प्रत्येक ग्रुप कॉलम्स के द्वारा सेपरेट किया गया है। तो मैं आपको जल्दी से यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ आई पी वी फोर और I P V six में डिफरेंस क्या होता है। तो जो आपका I P V four होता है वो थर्टी टू बिट लंबा होता है, जबकि I P V six one twenty eight bit लंबा होता है। दूसरी बात कि जो इसमें एड्रेस होता है वो फोर ऑक्टेट में होता है। कितने में होता है? फोर ऑक्टेट में होता है और प्रत्येक ऑक्टेट डॉट द्वारा अलग किया जाता है। जबकि इसमें एट सेक्शन होते हैं, हम बोल सकते हैं कि एट ग्रुप होता है, आठ ग्रुप होता है, जो कि हेक्साडेसिमल फॉर्म में होता है और प्रत्येक सेक्शन या प्रत्येक ग्रुप कॉलन के द्वारा अलग किया जाता है। अगला पॉइंट ये है कि जो आपका I P V four है इसे नाइनटीन एट्टी थ्री में इंट्रोड्यूस किया गया था, जबकि जो I P V six है इसे नाइनटीन नाइन्टी नाइन या फिर नाइनटीन नाइन्टी एट, जो भी आपको ऑप्शन में दिखे आप उसको वहाँ पर टिक कीजिए, इसमें इंट्रोड्यूस किया गया था। अगला पॉइंट ये है कि I P V four में फाइव क्लासेस होती हैं, जबकि I P V six में फाइव यानी क्लास का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। जो I P V four है इसमें जो पॉसिबल एड्रेस हैं वो हैं टू की पावर थर्टी टू, जबकि I P V six में जो पॉसिबल एड्रेस हैं वो हैं टू की पावर वन ट्वेंटी एट। और आप इसमें एक एग्जांपल लिख सकते हैं, इतना आप कर सकते हैं। तो मुझे आशा है कि आपको I P address समझ में आ गया होगा। अगर आप अब तक आपको I P address समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं कि I P address कितने टाइप का होता है। तो I P address दो टाइप का होता है। पहला होता है पब्लिक I P address, दूसरा होता है private I P address. Guys, जो हमने पढ़े हैं I P V four और I P V six, वो इंटरनेट प्रोटोकॉल के वर्जन थे। हम बात कर रहे हैं इंटरनेट, इंटरनेट प्रोटोकॉल के टाइप के बारे में। तो आपके वही दो होते हैं, बारी बारी से हम लोग उनको समझने का प्रयास करते हैं। आप लोग यहाँ पर फिगर देख पा रहे होंगे जिसमें दो डिवाइसेस हैं, इंटरनेट से कनेक्ट हैं, ठीक है। तो इसमें हुआ क्या है कि जो डिवाइसेस हैं इनका अपना अलग-अलग आईपी एड्रेस है, इसका कुछ और है, इसका कुछ और है, यानी कि ये डायरेक्ट आईएसपी के द्वारा इनको आईपी एड्रेस दिया गया है। तो जो डिवाइसेस इंटरनेट से डायरेक्ट कनेक्ट हैं, यानी कि उनको आईएसपी के द्वारा डायरेक्ट आईपी एड्रेस दिया गया है, तो ऐसी आईपी एड्रेस को बोलते हैं पब्लिक आईपी एड्रेस। जबकि आप ये फिगर देख पा रहे होंगे, इसमें क्या है, ये आईएसपी है, इस आईएसपी ने इसको एक आईपी एड्रेस दिया हुआ है और इस बंदे ने अपने घर में या फिर अपने इंस्टीट्यूट में या फिर अपनी बिल्डिंग कोई है, उसने एक नेटवर्क बना रखा है जिसमें कई सारे पीसी, कई सारे मोबाइल कनेक्ट हैं। तो इसने क्या किया है, उसी आईपी एड्रेस से इसको भी, इसको भी, इसको भी, इसको भी, इसको भी, इसको भी, सबको कनेक्ट कर दिया है। तो जो आप यहाँ पर फिगर देख पा रहे हैं, जो यहाँ पर आईपी एड्रेस इसको, इसको मिला है, तो ये आईपी एड्रेस कौन सा है, प्राइवेट आईपी एड्रेस है। यानी कि जो आईपी एड्रेस किसी पीसी को असाइन किया गया है, किसी कंप्यूटर को असाइन किया गया है और उस कंप्यूटर से कई सारे पीसी कनेक्ट हैं या कोई कई सारे डिवाइसेस कनेक्ट हैं, तो जो उस कंप्यूटर से कई सारे डिवाइसेस कनेक्ट हैं वो उनको जो मिला है आईपी एड्रेस वो एग्जांपल हो जाएगा प्राइवेट आईपी एड्रेस का, जबकि जो ओरिजिनल आईपी एड्रेस है जिसे इसे असाइन, असाइन किया गया है ये हो जाएगा पब्लिक आईपी एड्रेस। तो मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा पब्लिक आईपी एड्रेस और प्राइवेट आईपी एड्रेस में डिफरेंस क्या होता है। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपके पास।